हेलो my dear students, तो बच्चों बायोटेक की एप्लीकेशंस में लास्ट लेक्चर में हमने एग्रीकल्चरल एप्लीकेशंस के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था। इससे पहले हमने tissue culture and somatic hybridization भी पढ़ा था। Do remember, ये जो दोनों टॉपिक्स हैं वो पुरानी NCERT में इस चैप्टर में नहीं है, पर न्यू NCERT में स्ट्रैटेजीज से निकाल कर उनको यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। तो जो भी बच्चे ओल्ड NCERT से पढ़ रहे हैं वो tissue culture and somatic hybridization को ज़रूर पढ़ के जाएं। न्यू NCERT में इन दोनों टॉपिक्स को स्ट्रैटेजीज चैप्टर से उठाकर इस चैप्टर में शिफ्ट कर दिया गया है। ठीक है, तो अगर हम एग्रीकल्चरल एप्लीकेशंस की बात करें तो मैंने आपको बताया था कि अगर हम क्रॉप्स को Genetically मॉडिफाई करना चाहते हैं तो या तो हम उसमें जीन का एडिशन करते हैं या फिर हम किसी जीन को डिलीट करते हैं, किसी जीन को साइलेंट कर देते हैं। ठीक है, अगर जीन एडिशन की बात करें तो उसमें आपको एग्जाम्पल ध्यान रखना है Bt crops का, जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। ये ऐसी क्रॉप्स हैं जिनमें कि आपने क्रॉप में बैक्टीरिया से निकालकर एक जीन डाला है जो क्रॉप में टॉक्सिन बनाएगा, और वो एक ऐसा टॉक्सिन है बच्चों जो इनएक्टिव स्टेज में है, ना तो ना तो क्रॉप को कुछ नुकसान पहुंचाएगा। हम अगर उस क्रॉप का कोई प्रोडक्ट कंज्यूम करते हैं हमें भी कुछ नहीं होगा, बर्ड एनिमल किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ कुछ पर्टिकुलर इंसेक्ट्स की स्पीशीज़ हैं वो अगर उस प्लांट को खाएंगी तो वो टॉक्सिन उन इंसेक्ट्स में जाकर एक्टिवेट हो जाएगा और उन इंसेक्ट्स को किल कर देगा। धीरे धीरे वो इंसेक्ट्स उस जगह को छोड़कर चले जाएंगे and our crop will be safe. Okay, तो ऐसी क्रॉप्स को कहते हैं बच्चों Bt crops, where Bt stands for the bacteria Bacillus thuringiensis. ठीक है, ट्रांसजेनिक रेप सीड्स NCERT में नहीं है, मैंने आपको कहा था ब्रेसिका नेपस के सीड्स में हिरुडिन बनाने वाला जीन डालकर उससे हिरुडिन निकालते हैं जो कि एक एंटीकोएगुलेंट की तरह यूज होता है। एंड कुछ क्रॉप्स को हर्बिसाइड रेजिस्टेंट भी बनाया जाता है जिससे हर्बिसाइड का स्प्रे करते वक्त सिर्फ वीड्स ही किल हों, वीड्स यानी जो खरपतवार जो छोटे छोटे हर्ब्स उग गए हैं सिर्फ वही किल हों, मेन प्लांट को कोई नुकसान नहीं पहुंचे। ठीक है, डिलीशन का मतलब आप किसी पर्टिकुलर जीन को साइलेंट कर रहे हो, उसके लिए एक मेथड यूज किया जाता है जिसको बोलते हैं RNAi method, RNA interference method, जिसका एक एग्जाम्पल तो हमें डिटेल में लेना है पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप। दूसरा जो एग्जाम्पल है फ्लेवर सेवर टमाटो, ये NCERT में नहीं है बट आप इसे ऐड कर लेना। पीवाईक्यूज में कुछ बार इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। फ्लेवर सेवर टमाटो में मैंने आपको बताया था एक ऐसा जीन को साइलेंट कर देते हैं जो पॉलीगैलेक्टुरोनिडेज एंजाइम के लिए कोड करता है। ये एंजाइम्स टमाटोज में ओवर राइपनिंग करता है और टमाटोज को जल्दी सड़ा देता है। तो अगर ये जीन साइलेंट होगा तो क्या होगा, तो टमाटोज में ओवर राइपनिंग नहीं होगी, उनकी जो शेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाएगी without any change in flavour, इसलिए इसका नाम रखा गया फ्लेवर सेवर टमाटो। ठीक है, अब पढ़ते हैं हम सबसे पहले Bt crops के बारे में कि ये Bt crops क्या हैं।
Some of the applications of biotech in agriculture that you will study in detail are the production of pest resistant plant. भाई बीटी कुछ पर्टिकुलर पेस्ट से खुद को बचा रही है ना, तो वो एक पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट हो गई, which could decrease the amount of pesticide and but obvious अब हमें पेस्टिसाइड्स का स्प्रे नहीं करना पड़ेगा क्योंकि वो प्लांट खुद ही पेस्ट के लिए रेजिस्टेंट बन गया है। बीटी टॉक्सिन, पहले आपने, आपको इन्होंने बीटी टॉक्सिन के बारे में बताया कि पर्टिकुलरली ये बीटी टॉक्सिन क्या है। तो जनरली आपको पता है ज़्यादातर चीज़ें प्रोटीनेशियस होती हैं, तो बीटी टॉक्सिन भी बच्चों एक प्रोटीन है, एक टॉक्सिन है जो कि प्रोड्यूस होता है किस बैक्टीरिया से, बैसिलस थुरिंजिएंसिस। वहीं से बी और टी उठाया गया है, बी कैपिटल लिखते हैं, टी स्मॉल लिखते हैं, ठीक है। ये जो जीन है इसको कहाँ से निकाला गया बच्चों, बैक्टीरिया से निकाला गया। अच्छा, ये जो बीटी टॉक्सिन जीन है ना, इसको क्राई जीन बोलते हैं बच्चों, क्राई जीन, ठीक है, अभी आएगा आगे नाम। तो ये जो क्राई जीन है इसको बैक्टीरिया से निकालकर प्लांट्स में भेजा गया to provide resistance to insects without the need for insecticide, in effect created a biopesticide. यानी आपने प्लांट को ही क्या बना दिया, एक पेस्टिसाइड बना दिया, पेस्ट को किल करने वाला प्लांट बना दिया, ठीक है। इस तरह से अभी तक हमने बीटी कॉटन डेवलप किया है, कॉर्न डेवलप किया है, राइस, टोमेटो, पोटैटो, सोयाबीन, जो भी पर्टिकुलर मेन प्लांट्स हैं जिनमें इन वाले इंसेक्ट्स का खतरा रहता है। अभी हम पढ़ेंगे कि ये बीटी टॉक्सिन ना ऐसा नहीं है सारे इंसेक्ट्स को किल कर देगा, कुछ पर्टिकुलर स्पीशीज़ हैं इंसेक्ट्स की जिनके अगेंस्ट ये बीटी टॉक्सिन काम करता है। उसमें भी ध्यान रखना, इस टॉपिक के एंड में आएगा कि ये बहुत ही स्पेसिफिकली काम करता है। स्पेसिफिक मतलब बीटी टॉक्सिन के भी कई सारे टाइप्स होते हैं। ये जो क्रायोजीन है ना, ये अलग-अलग टाइप का होता है। बीटी की जो अलग-अलग स्ट्रेन्स होती हैं, बीटी तो एक स्पीशीज़ है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, अब इसकी अलग-अलग स्ट्रेन्स होती हैं, तो हर स्ट्रेन से में अलग-अलग जीन होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई क्रायोजीन हर तरह के आ, इंसेक्ट्स को मार देगा, हर क्रायोजीन से बनने वाला टॉक्सिन एक पर्टिकुलर इंसेक्ट को ही मारता है। दूसरे इंसेक्ट को मारना है तो दूसरा जीन निकालो, तीसरे इंसेक्ट को मारना है तो तीसरा जीन निकालो। मतलब ज़रूरी नहीं वन बाय वन का रेशो हो, पर यस एक पर्टिकुलर जीन से जो टॉक्सिन मिलता है वो कुछ पर्टिकुलर इंसेक्ट्स को ही किल करता है। यानी पहले तो पूरे इंसेक्ट्स में स्पेसिफिक है और फिर उसमें भी और स्पेसिफिक है, ठीक है। लास्ट में आएगा, अभी देखना आप पैराग्राफ, पहले इसका मैकेनिज्म देखें कि ये काम कैसे करता है। सम स्ट्रेन्स, स्ट्रेन्स आ गया ना, some strains of Bacillus thuringiensis produce proteins that kill. तो ध्यान रखना बीटी टॉक्सिन क्या है, बीटी टॉक्सिन प्रोटीन है बच्चों, ठीक है। दैट किल सर्टेन इंसेक्ट्स, सारे इंसेक्ट्स नहीं, सर्टेन इंसेक्ट्स। जैसे कि तीन कैटेगरीज यहाँ पर दी हैं इंसेक्ट्स की। एक तो है बच्चों लेपिडोप्टेरन्स, एक है कोलियोप्टेरन्स और एक है डिप्टेरन्स। अगर तुम्हें याद हो The Living World में हायरार्की लिखी थी हमने कुछ की, NCERT में दे रखी है, हाउस फ्लाई के हायरार्की में उसका ऑर्डर है डिप्टेरा। तो वहां से याद रखना कि डिप्टेरन्स किसको बोलते हैं, जो डिप्टेरा ऑर्डर के इंसेक्ट्स हैं, जिसमें मॉस्क्यूटो यानी हाउस फ्लाई तो आती है, सॉरी फ्लाई यानी हाउस फ्लाई तो आती है, प्लस मॉस्क्यूटोज भी आते हैं। तो जो फ्लाइज और मॉस्क्यूटोज है ना, मक्खी मच्छर जो हमारे घर के आसपास घूमते हैं, ये पेस्ट भी हैं बच्चों, ऐसा नहीं है सिर्फ हमारे ही हैबिटेट में रहते हैं, ये क्रॉप्स पे भी, क्रॉप से भी खाना लेते हैं। ओके, तो फ्लाइज एंड मॉस्क्यूटोज तो कैसे याद रखोगे, डिप्टेरन्स में आते हैं। Then बीटल्स किस में आती हैं, कॉलियोप्टेरन में। बी ए बी सी डी में बी के बाद जस्ट सी आता है, तो बीटल्स किस में आती हैं, कॉलियोप्टेरन्स में। और बाकी जितने भी इंसेक्ट्स तुम पढ़ोगे इस टॉपिक में, उन सबको लेपिडोप्टेरन्स में रख दो, लेपिडोप्टेरन्स में रख दो, ठीक है। जैसे कौन कौन से इंसेक्ट हो गए, टबैको बडवॉर्म, टबैको की बड को खराब कर देते हैं, tobacco budworm. Army worm, एक साथ आर्मी में अटैक करते हैं, आर्मी वॉर्म। प्लस इसमें एक एग्जाम्पल और ऐड करो, आर्मी वॉर्म के अलावा एक होता है कॉर्न बोरर, जो कॉर्न का प्लांट होता है ना मक्का, उसमें छोटे छोटे छेद कर देता है ये कॉर्न में, इसलिए कॉर्न बोरर। एंड एक और लिख लो सबसे इंपॉर्टेंट, कॉटन बॉलवर्म। कौन सा लिखोगे, Cotton bollworm, cotton bollworm, cotton की बॉल्स को खराब करने वाला। इसका तो फोटोग्राफ भी दिया है, देखो, पता है ना आपको, कॉटन पढ़ा चुकी हूं मैं न्यू प्लांट फैमिलीज में। कॉटन किस में आता है, मालवेसी फैमिली में, जिसमें चाइना रोज आता है, cotton, okra and China rose. तो ये जो कॉटन है, इस ये इसकी बॉल्स होती हैं, कैप्सूल टाइप का फ्रूट होता है इसका, लॉक्यूलिसिडल कैप्सूल। तो ये जो इसकी कॉटन बॉल्स हैं, अगर कॉटन के प्लांट को कीड़ा लग जाए, कीड़ा मतलब ये वाले इंसेक्ट्स लग जाए, कॉटन बॉल वर्म, तो इस तरह की मिलेगी आपको, है ही नहीं इस पर कॉटन, सारा कॉटन वो खा गए, है ना। तो कितना नुकसान होगा फार्मर को। तो इसलिए वो जनरली क्या करते हैं, इन कॉटन बॉलवर्म से बचने के लिए जहाँ पे भी कॉटन की खेती होती है वहाँ पे इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर देते हैं। पर इंसेक्टिसाइड अल्टीमेटली तो कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट कर ही रहे हैं। और बायो जेनेटिक इंजीनियर्स क्या चाहते हैं कि हमारा इंसेक्टिसाइड्स पर डिपेंडेंस हो जाए कम, तो उन्होंने इस प्लांट में जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके दिया, बीटी कॉटन बनाकर दिया हमको कि अब आप सीड्स दिए हमको कि भाई ये लो सीड्स, इनसे उगाओ आप कॉटन का प्लांट, आपके प्लांट को कभी कीड़ा नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि वो जो सीड्स हैं बीटी कॉटन के, उन सीड्स में क्या किया उन्होंने, बीटी बैक्टीरिया से क्राई जीन को निकाल कर डाला, दे आर Genetically मॉडिफाइड। और फिर उनको जब उगाया हमने, तो जब cell division होगा तो जीन सब में जाएगा। तो अब वो बीटी जीन, वो क्राई जीन उस प्लांट की हर Cell में है और वो खुद ही बीटी टॉक्सिन बना रहा है। प्लांट की हर Cell क्या बना रही है बच्चों, अब बीटी टॉक्सिन बना रही है। पर यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात यह है, अगर उस टॉक्सिन का साइड इफेक्ट प्लांट में भी होता तो फिर तो ये मेथड हमारे किसी काम का नहीं था। तो सबसे अच्छी बात यह है कि उस टॉक्सिन का साइड इफेक्ट प्लांट्स में नहीं है। इवन ये जो टॉक्सिन बनता है ना बीटी टॉक्सिन, ये बच्चों इनएक्टिवेटेड फॉर्म में बनता है।
किस फॉर्म में बनता है? ये इनएक्टिवेटेड फॉर्म में बनता है। यहाँ पे आपसे पूछा है why does this toxin not kill the bacillus. चलो प्लांट पे तो बाद में आएंगे हम, हम कह रहे हैं कि ओरिजिनली ये टॉक्सिन बैक्टीरियल सेल बनाती हैं, तो बैक्टीरियल सेल पे इस टॉक्सिन का असर क्यों नहीं हो जाता? क्योंकि इसीलिए ज़्यादातर आप देखना कोई भी पैथोजन जो टॉक्सिन्स बनाता है ना वो इनएक्टिव फॉर्म में बनाता है, जिससे उसको खुद को उससे नुकसान नहीं हो, और वो टॉक्सिन उसके होस्ट में जाकर ही एक्टिवेट होते हैं जिससे उसी को नुकसान हो, ठीक है ना। तो वैसे ही बीटी टॉक्सिन भी क्या है, BT toxin produce in the form of inactive protoxin. Pro word लगा दिया यानी इनएक्टिव है। बट वंस एन इंसेक्ट, जैसे ही इंसेक्ट इस इनएक्टिव टॉक्सिन को निगलता है, खाता है, जब प्लांट को खा रहा है तो वो टॉक्सिन भी उसके अंदर जा रहा है, तो क्या होता है, it is converted into an active form of toxin. फिर ये अपनी एक्टिव फॉर्म में आ जाता है। और एक्टिव फॉर्म में ये इसलिए आया बच्चों क्योंकि इंसेक्ट की गट में अल्कलाइन पीएच होगी ना, हमारे में भी तो गट में अल्कलाइन पीएच होती है, तो उस अल्कलाइन पीएच पर ये एक्टिवेट हो जाता है और ये जो प्रोटॉक्सिन है इसके क्रिस्टल सॉल्युबिलाइज हो जाते हैं। Normally it is a crystalline protein, यहाँ लिखा है क्या, it is in the form of crystals, inactive crystals की फॉर्म में बनता है ये, ठीक है। और जैसे ही इंसेक्ट की गट में जाता है उसकी अल्कलाइन पीएच में क्या हो जाता है, ये एक्टिवेट हो जाता है। और देखना ज़रा क्या करता है, अगर ये इंसेक्ट की गट है तो इंसेक्ट की गट में एपिथेलियल सेल्स तो होंगी, गट में जो बाउंड्री पर सेल्स होती हैं चारों तरफ उनको आप एपिथेलियल सेल्स बोलोगे ना। तो इंसेक्ट में बच्चों तीन गट होती हैं, फोर गट, मोड गट, मिड गट और हाइंड गट। मतलब गट के तीन डिवीजन्स होते हैं। कॉकरोच में नहीं पढ़ते तुम, कॉकरोच भी तो इंसेक्ट है। Fore gut, mid gut, hind gut. तो वैसे ही इंसेक्ट की मिड गट में, याद रखना, इंसेक्ट की मिड गट में जब इस प्रोटीन के क्रिस्टल्स पहुंचते हैं, सपोज दिस इज प्रोटॉक्सिन, ये प्रोटॉक्सिन है, तो now this protoxin will solubilise, ये एक्टिव टॉक्सिन में बदल जाता है। और ये जो एक्टिव टॉक्सिन है ये बाइंड हो जाता है बच्चों एपिथेलियल सेल से। एपिथेलियल सेल से बाइंड होते ही, बाइंडिंग विद एपिथेलियल सेल्स, क्या करता है पता है, इन एपिथेलियल सेल्स की लाइसिस कर देता है, इनमें स्वेलिंग कर देता है, और इनके लाइसिस और स्वेलिंग की वजह से क्या होता है, they die and insect also die. Cells मरने लगती हैं, इंटेस्टाइन से नरिशमेंट ही नहीं मिलेगा तो इंसेक्ट भी मर जाता है, ठीक है। ये इसका मोड ऑफ एक्शन है, स्पेसिफिकली आपको याद रखना है। ओके, देखो क्या लिखा है कि as it solubilise the activated toxin binds to the, कहाँ बाइंड हो रहा है, binds to the surface of midgut epithelial cell. एक एक वर्ड, ये जो छोटे छोटे वर्ड्स हैं ना वो इंपॉर्टेंट हैं बच्चों। मैकेनिज्म तो याद रहता है हमको, बट जब से एनटीए स्टेटमेंट आई या स्पेसिफिकली NCERT बेस्ड क्वेश्चन पूछने लगा है, तब से आपके लिए ऐसी चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। So it create pores, छोटे छोटे छेद हो जाते हैं, सेल की स्वेलिंग और लाइसिस होने लगता है and eventually cause death of the insect. समझ में आ गया क्या मैकेनिज्म? ओके, तो ये जो बीटी टॉक्सिन है, इसके, इसको आप बीटी टॉक्सिन कह दो, इसको आप इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन कह दो। ये किस फॉर्म में प्रोड्यूस हो रहा है? प्रोटॉक्सिन की फॉर्म में। एक्टिवेट कहाँ हो रहा है? सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स की गट में। हमारी गट में भी नहीं होता एक्टिवेट, ऐसा नहीं हमारी गट में अल्कलाइन पीएच है तो एक्टिवेट हो जाएगा, नहीं, ये सिर्फ इंसेक्ट्स की गट में ही एक्टिवेट होता है। ठीक है, ये रहा देखो वो पैराग्राफ कि जो स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जीन है वो बेसिलस थुरिंजिएंसिस से आइसोलेट किए जाते हैं एंड, एंड इनको इनकॉर्पोरेट किया जाता है अलग-अलग प्लांट्स में। तो द चॉइस ऑफ जीन कि हम कौन सा जीन किस क्रॉप में डालेंगे ये डिपेंड करता है क्रॉप पर और टारगेटेड पेस्ट पर। किस क्रॉप में डालना है और उसको कौन सा पेस्ट अफेक्ट करता है, क्योंकि these genes are very specific ना, एक पर्टिकुलर जीन एक पर्टिकुलर पेस्ट को ही मारता है, तो आपको वही जीन वहां डालना पड़ेगा। They are insect group specific. ठीक है, तो तीन ग्रुप्स पे ही अटैक करते हैं, डिप्टेरन्स, लेपिडोप्टेरन्स एंड कॉलियोप्टेरन्स। उसमें भी स्पेसिफिक है कि कौन डिप्टेरन्स पे करेगा, कौन, अ, लेपिडोप्टेरन्स पे करेगा, उसकी भी किस स्पीशीज पे करेगा। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ दिए हैं बच्चों, देखो यहाँ लिखा है ना, क्राई जीन कहते हैं जीन को। जैसे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, मान लो एक जीन है जिसका नाम है क्राई फर्स्ट ए बी, है क्या, क्राई फर्स्ट ए बी। अब दूसरा जीन बना लो क्राई फर्स्ट ए सी, और एक जीन ले लो क्राई फर्स्ट को सेकंड कर दो ए बी। अब क्राई सेकंड ए सी भी होता होगा बट हमें नहीं दिया। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो cry first A B and cry first, cry first A B तो किसको अटैक करता है बच्चों, कॉर्न बोरर पे अटैक करता है। इस जीन से जो टॉक्सिन बनेगा वो सिर्फ कॉर्न बोरर को ही मार सकता है, और इन दोनों जीन से जो टॉक्सिन बनेगा वो किसको मारेगा, वो मारेगा कॉटन बॉलवर्म्स को। ये दोनों genes are specific for the cotton bollworm है। तो दोनों लेपिडोप्टेरन, कॉर्न बोरर भी एक लेपिडोप्टेरन है, ये भी एक लेपिडोप्टेरन है, ठीक है, पर दोनों के लिए जीन अलग-अलग यूज हुआ है। ठीक, क्लियर? ये आपको ध्यान रखना है नीट के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कोई भी जैसे भी याद रखो, याद रखना है आपको। ठीक है, आगे बढ़ें क्या, नेक्स्ट मेथड पर आते हैं। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग मेथड है। इसको NCERT ने एक दो पैराग्राफ में ख़त्म कर दिया है, बट यहाँ से आपको ये समझ में नहीं आएगा, तो मैं आपको थोड़ा सा इसकी डिटेल के लिए एक डायग्राम बताऊंगी। पहले देखते हैं यहाँ क्या लिखा है। इस मेथड में हमको क्या करना है, इस मेथड में भी हमको रेजिस्टेंस ही क्रिएट करना है। उसमें भी वही किया था। उसमें क्या किया था हमने, कुछ इंसेक्ट्स के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट किया था। यहाँ हम एक निमेटोड के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट करेंगे। पैथोजन कौन है यहाँ पर, ये वाला निमेटोड। पैरासाइट या पैथोजन कौन है, इस निमेटोड का नाम याद रखना, पूछते हैं नीट में, मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटिया, मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटिया।
ठीक है, ये क्या करता है, ये टबैको प्लांट्स की रूट में इन्फेक्शन करता है। इसकी भी फोटोग्राफ दी है, देखो फोटोग्राफ देखने से ना चीज़ें थोड़ी सी याद रहती हैं। ये आपको टबैको प्लांट बताया, अगर इसकी रूट में ये घुस जाए निमेटोड, निमेटोड तो वॉर्म्स की तरह होगा, ये घुस जाए, वो उससे मत मिक्स कर देना एग्रोबैक्टीरियम से। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस बैक्टीरिया है, ये निमेटोड है, वॉर्म्स है ये। वो भी आ, वो क्राउन गॉल ट्यूमर करता था, जगह जगह ट्यूमर्स बना देता था क्राउन वाले पार्ट्स में, ऊपर वाले पार्ट्स में। ये ट्यूमर्स बनाएगा छोटे छोटे, लेकिन रूट में बनाएगा, इसलिए इससे जो डिजीज होती है ना उसको कहते हैं root knot disease, root knot disease, K N O T knot, knot यानी वही छोटी छोटी गांठ बना देता है, जगह जगह रूट्स में स्वेलिंग्स कर देता है, रूट सही से काम नहीं कर पाती हैं, और अगर वाटर मिनरल एब्जॉर्ब नहीं होगा तो टबैको की क्रॉप खराब हो जाती है, प्लांट को, फार्मर को अगेन बहुत नुकसान होता है। तो फार्मर अगर बचना चाहता है इससे तो क्या करे, क्या करे, या तो वो इस निमेटोड को मारने वाले पेस्टिसाइड का स्प्रे करे, या जेनेटिक इंजीनियर्स कहते हैं कि हम तुम्हें एक ऐसा टबैको प्लांट मॉडिफाई करके देंगे, ऐसे सीड्स देंगे कि अगर तुम उनको उगाओगे तो तुम्हारे टबैको में निमेटोड घुस भी गया ना तो जिंदा नहीं रह पाएगा, कुछ दिनों में अपने आप ही मर जाएगा और वो उस जगह को छोड़ के चला जाएगा। यानी आपका टबैको कैसा हो जाएगा बच्चों, पेस्ट रेजिस्टेंट, उस निमेटोड के लिए रेजिस्टेंट हो गया, है ना। तो यहाँ आपको एक ट्रांसजेनिक टबैको प्लांट की फोटो दिखाई है। Transgenic plant root five days after deliberate infection of nematode. एक ट्रांसजेनिक प्लांट पर एक्सपेरिमेंटली उसमें इन्फेक्शन करवाया गया निमेटोड का, पर फिर भी क्या रहा, वो प्रोटेक्टेड रहा, उसमें कोई डिजीज नहीं हुई, क्योंकि ये खुद ही निमेटोड को मार देगा। कैसे मारेगा देखो, बीटी क्रॉप भी तो यही कर रहे थे। बीटी क्रॉप में प्लांट की हर सेल में बीटी टॉक्सिन प्रेजेंट है, जो क्या करेगा, जो खुद ही इंसेक्ट्स को मार रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ होगा, पर मैकेनिज्म अलग अलग है दोनों का, समझो। वहां पर जो बीटी टॉक्सिन था वो इनएक्टिव फॉर्म में बन रहा था, फिर इंसेक्ट की गट में जाकर एक्टिव हो रहा था। यहाँ ऐसे कोई टॉक्सिन नहीं बन रहा है, ऐसा कुछ मैकेनिज्म नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक अलग ही तरह का मेथड यूज किया जाता है जिसका नाम है आरएनए इंटरफेरेंस या RNAi method, RNAi method, या इसको कहते हैं बच्चों, या इसका एक नाम और है आरएनए साइलेंसिंग मेथड। लिखा है क्या कहीं? नहीं तो लिख लो तुम। इसको कहते हैं RNA silencing method, RNA silencing method. नाम से कुछ समझ में आ रहा है? इस मेथड में हम कुछ ऐसा करने वाले हैं, एक पर्टिकुलर आरएनए को साइलेंट करने वाले हैं जिससे वो ट्रांसलेशन ही ना करे। अगर वो आरएनए ट्रांसलेशन कर, ना करेगा, ज़रूरत की प्रोटीन्स नहीं बनाएगा, तो क्या होगा, जिसका भी वो आरएनए वो मर जाएगा। भाई हम आरएनए क्यों बनाते हैं, हमारे जीन कैसे काम करते हैं? जीन यानी डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है, प्रोटीन से हमारा काम चलता है। तो मान लो हमें यहाँ पे किसको मारना है, टबैको प्लांट को मारना है या उस निमेटोड को मारना है? निमेटोड को मारना है ना। तो आप किसके आरएनए की साइलेंसिंग करोगे, प्लांट के आरएनए की या निमेटोड के आरएनए की? निमेटोड के आरएनए की। तो यानी इस मेथड में हम एक ऐसा जीन प्लांट में डालेंगे जो क्या करे, जो कुछ मेथड को यूज कर कर अल्टीमेटली उस निमेटोड के आरएनए की साइलेंसिंग कर दे, और ऐसे आरएनए की साइलेंसिंग करे जो निमेटोड के सर्वाइवल के लिए ज़रूरी प्रोटीन बनाता है। अगर वो आरएनए साइलेंट हो जाएगा और निमेटोड के ज़रूरत की प्रोटीन नहीं बनेगी बच्चों, तो निमेटोड खुद ही मर जाएगा, आपको स्प्रे करने की ज़रूरत ही नहीं है कुछ, है ना। तो ये इसी तरह का जीन यहाँ पर प्लांट्स में, इसी तरह का मेथड यहाँ पर यूज़ किया गया, ठीक है। इस मेथड को कहते हैं आरएनए इंटरफेरेंस या silencing method. It is a novel strategy, ये एक नॉवल स्ट्रैटेजी है which was adopted to prevent this infestation. Infestation यानी वही आक्रमण करना, अटैक करना, ओके। ये जो मेथड है ना, जो हम इसमें सीखेंगे आरएनए इंटरफेरेंस मेथड, इसके लिए एक लाइन लिखी है कि ये जो मेथड है ये एक्चुअली एक ऐसा मेथड है जिसे ऑलरेडी यूकैरियोटिक सेल्स यूज करती हैं as a method of defence. कई सारी यूकैरियोटिक सेल्स में नेचुरली ये मेथड प्रेजेंट होता है कि अगर मान लो, मान लो मेरी एक सेल में, मेरी किसी, मेरी, मेरे सेल्स में ये मेथड है सेल्स के पास ऑलरेडी, तो कोई पैथोजन अटैक करेगा ना, तो पैथोजन में वो सेल एक ऐसी चीज़ डालेगी जो पैथोजन के आरएनए को क्या कर दे, इंटरफेयर कर दे, और पैथोजन के ज़रूरत की प्रोटीन ना बने तो वो पैथोजन मर जाएगा। तो आरएनए इंटरफेरेंस मेथड एक नेचुरल मेथड ऑफ डिफेंस है ऑलरेडी, जो कई सारे ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होता है कई सारे पैथोजन्स के लिए। बट हमें क्या करना है, टबैको प्लांट में इसी मेथड को निमेटोड के लिए यूज़ करना है। अगर टबैको प्लांट्स के पास नेचुरली होता है ये मेथड तो हमें ज़रूरत ही नहीं थी, पर उनके पास नहीं है ना, तो हमें इंट्रोड्यूस करना है उनमें इस मेथड को। कैसे करेंगे देखना क्या होता है इस मेथड में, यहाँ पे लिखा है this method involve, this method involve silencing of a specific mRNA, जो बट ऑब्वियस किसका होगा, ऑफ पैथोजन, पैथोजन का ही होगा, due to a complementary double stranded RNA. अब यहाँ से हो जाता है थोड़ा सा कंफ्यूजन कि ये कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कहाँ से आ गया। तो पहले मैं तुम्हें एक डायग्राम से इस चीज़ को समझाती हूँ, देखो समझना बहुत इंटरेस्टिंग है कि यहाँ पर होता क्या है बच्चों। सपोज ये तो है होस्ट की सेल, ये किसकी सेल है, this is a host cell, ठीक है, और ये जो मैंने रेड कलर से बनाई है ये पैथोजन की सेल है। हम नॉर्मली समझ रहे हैं आरएनए इंटरफेरेंस मेथड में करते क्या है, हम बोल रहे हैं ना कि पैथोजन के आरएनए की साइलेंसिंग करते हैं, तो कैसे करता है होस्ट, देखना। होस्ट में एक स्पेसिफिक जीन होता है बच्चों जिसका नाम है एंटीसेंस जीन। अभी तुम समझ जाओगे एंटीसेंस क्यों है। ये जीन जब ट्रांसक्रिप्शन करता है तो एक हेयर पिन जैसा आरएनए बनाता है। वो जूड़ा पिन नहीं होती है किस तरह की हेयर पिन, इसलिए इसको हेयर पिन, बहुत छोटा साइज का होता है, स्मॉल हेयर पिन आरएनए कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, स्मॉल हेयर पिन आरएनए।
ये जो आरएनए है ये ट्रांसक्रिप्शन के बाद आ जाता है साइटोप्लाज्म में, और साइटोप्लाज्म में आकर क्या करता है सुनना, नॉर्मली अगर ये नॉर्मल आरएनए होता तो ट्रांसलेशन करके अपनी प्रोटीन बना देता, ऐसा कुछ नहीं करना इसको। ये जो आरएनए है जैसे ही साइटोप्लाज्म में आता है इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है। उसके लिए कुछ एंजाइम्स होते हैं, डाइसर एंजाइम, कहीं लिखा नहीं है NCERT में, याद रखो मत रखो डजेंट मैटर, ठीक है। बट तुम समझ रहे हो, इस जीन ने एक पर्टिकुलर आरएनए बनाया, उसको साइटोप्लाज्म में भेजा और उसको छोटे-छोटे आरएनएज में तोड़ दिया, ठीक है। ये कैसे आरएनए हैं बच्चों, ये डबल स्टैंडर्ड है। देखो आप, ये इसको अगर मैं ऐसे ऐसे कट करूंगी तो ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए है, ओके। इनको कहते हैं बच्चों स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए। जो चीज़ आपको याद रखनी है इस पूरे मेथड में वो ये है, स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए। ये छोटे छोटे आरएनए हैं, यही आगे जाकर इंटरफेयर करेंगे अभी पैथोजन के आरएनए के साथ। देखना कैसे, क्या नाम है इनका, स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए। क्योंकि ये डबल स्टैंडर्ड है तो इनके एक स्ट्रैंड का नाम है सेंस और दूसरे स्ट्रैंड का नाम है एंटी सेंस। एंटी सेंस एक ऐसा स्ट्रैंड है जो जिस आरएनए की आपको साइलेंसिंग करनी है उसका कॉम्प्लीमेंट्री है। समझ गए आप बात? सेंस और एंटी सेंस में से एंटी सेंस पे ऐसी सीक्वेंस है जो पैथोजन के आरएनए को के साथ बाइंड हो जाएगी और उसको काम नहीं करने देगी। तो यहाँ पर होस्ट सेल ने अपने लिए हथियार तैयार कर लिए क्या छोटे छोटे ऐसे टूल्स, जो टूल्स अगर पैथोजन ने अटैक किया इस होस्ट पे तो इन टूल्स को, इन हथियारों को पैथोजन की सेल में भेजेगा होस्ट, और ये टूल्स जाकर पैथोजन के आरएनए की क्या कर देंगे, साइलेंसिंग कर देंगे। कैसे करते हैं देखना, जब भी कोई पैथोजन होस्ट पर अटैक करता है तो होस्ट से नरिशमेंट वगैरह तो सक करता ही है, तो जब वो इस सेल से नरिशमेंट वगैरह सक करता है तो साथ में ये एस I R N A भी पैथोजन में आ जाते हैं। पैथोजन में पहले जैसे भी आए, मान लो निमेटोड है तो उसने सक किया तो उसके सकर्स के थ्रू बॉडी में गए, बॉडी से सेल्स में पहुंच गए, अब ये सेल में आ गए अल्टीमेटली, ठीक है। सेल में क्या करते हैं ये स्मॉल आरएनए, एस I R N A, पहले तो इनकी अनजिपिंग होती है, अब इनको डबल स्टैंडर्ड नहीं रहना, प्रोड्यूस तो ये डबल स्टैंडर्ड फॉर्म में हुए थे, अब इनकी अनजिपिंग हो जाती है और अनजिपिंग की वजह से जो सेंस स्ट्रैंड है वो तो अलग हो जाता है, उसका कोई रोल नहीं है। एंटी सेंस स्ट्रैंड जो है ना बच्चों, वो पैथोजन के एमआरएनए के साथ बाइंड हो जाता है, पूरे के साथ नहीं, पूरे एमआरएनए की कोई भी एक पर्टिकुलर सीक्वेंस पर जाकर चिपक जाता है क्योंकि वो उसका कॉम्प्लीमेंट्री है। और अगर ये यहाँ चिपका रहेगा तो राइबोसोम इस एमआरएनए का ट्रांसलेशन ही नहीं कर पाएंगे, बीच में आपने एक अपना टूल फंसा दिया है यहाँ पर, ठीक है। तो एमआरएनए की साइलेंसिंग हो गई, यानी एमआरएनए ट्रांसलेट नहीं कर पा रहा, ये अपने ज़रूरत की प्रोटीन नहीं बना पा रहा और ये सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। शर्त ये है कि ये वो आरएनए होना चाहिए जो पैथोजन के सर्वाइवल के लिए ज़रूरी प्रोटीन बनाए। कोई ऐसे वैसे छोटा मोटा आरएनए होता तो उसके साइलेंसिंग से क्या ही फर्क पड़ जाता पैथोजन को, समझ रहे हो। तो इसलिए यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो है कॉम्प्लीमेंटैरिटी।
कि पैथोजन के उस एमआरएनए की कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस का जीन यहाँ होना चाहिए जो इस तरह का आरएनए प्रोड्यूस कर सके, जो जाकर पैथोजन के आरएनए से जुड़े और उसकी क्या कर दे, साइलेंसिंग कर दे। तो हमारा ये मैकेनिज्म सक्सेसफुल है, है ना। इसको आप ऐसे भी देख सकते हो कि ये होस्ट की Cell है, ग्रीन कलर की प्लांट Cell. अब इसको निमेटोड पर अप्लाई कर दो तुम, इसमें जीन है मान लो, उस जीन ने एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाया। आप वो हेयर पिन वगैरह मत याद रखो, आप तो सीधा याद रख लो कि इसने एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाया, साइटोप्लाज्म में डाइसर एंजाइम ने इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए, तो क्या बन गया, स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए। अब जब एक निमेटोड अपने सकर से न्यूट्रिशन सक कर ले करेगा तो इसमें होता हुआ ये जो एस आई आर एन ए है वो उसकी बॉडी में होता हुआ, ब्लड में होता हुआ सेल्स तक पहुँच जाएगा। और जब ये सेल्स में पहुंचेगा तो क्या करेगा देखना, ये एस आई आर एन ए है, इस एस आई आर एन ए में से एक स्ट्रैंड रख लिया इन्होंने, रेड वाला, ब्राउन हटा दिया, वो एंटीसेंस स्ट्रैंड है, ठीक है। वो एक पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स से अटैच होता है पहले, जिसको R I S C complex बोलते हैं, R N A induced silencing complex, ठीक है। और वो इस पैथोजन के इस मेन एम आर एन ए से अटैच हो गया है, जिसकी वजह से ये ट्रांसलेशन नहीं कर पा रहा है। अच्छा, कुछ केसेस में ये अटैच भी होता है और कुछ केसेस में ये एमआरएनए को तोड़ भी देता है, क्लीवेज कर देता है एमआरएनए की, तो भी नहीं कर पाएगा। तो साइलेंसिंग में चाहे वो चिपका रहे चाहे चिपक कर उसके दो टुकड़े कर दे, बात एक ही है। तो पैथोजन की ज़रूरत की प्रोटीन नहीं बनेगी and pathogen will be killed, plant will be safe, ठीक है। बिना इंसेक्टिसाइड स्प्रे करे आपने इस जेनेटिक मॉडिफिकेशन से आपके प्लांट को बचा लिया। ओके, तो यहाँ क्या लिखा है देखो, आप पढ़ो आप इसको। This method involve silencing of a specific mRNA of pathogen due to a complementary double stranded RNA. ये कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कौन है बच्चों? ये ही तो ऐसा ही आरएनए है, स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए, जो छोटे छोटे आरएनए बन जाते हैं वो यही हैं, ठीक है। That bind to and prevent translation of mRNA. ये स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए क्या करेंगे? बाइंड एंड प्रिवेंट, बाइंड हो जाएँगे और प्रिवेंट करेंगे एमआरएनए के ट्रांसलेशन को, यानी उसकी साइलेंसिंग कर देंगे, ठीक है। अब सुनना, अब यहाँ पर आपसे ये बोला है कि अगर आप प्लांट Cell में एक ऐसा जीन डालना चाहते हो जो इस तरह के एस आई आर एन ए को बनाए, क्योंकि खुद तो है नहीं प्लांट के पास, तो वो जीन आपने निकाला कहाँ से? जैसे बीटी क्रॉप में बी क्राई जीन का सोर्स था बैक्टीरिया, तो यहाँ पर इस जीन का सोर्स क्या है? तो इस जीन का सोर्स बहुत ही टिपिकल टाइप से लिखा हुआ है, आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। The source of this complementary RNA could be from an infection by virus having RNA genome. ये बात कर रहे हैं बच्चों रेट्रोवायरसेस की।
कि आपको कुछ ऐसे वायरस जिनका आरएनए जीनोम होता है, यानी आरएनए वायरस समझ लो चलो अभी तुम, तो कुछ आरएनए वायरस में ऐसे जीन्स नेचुरली प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे हम रेट्रोवायरस को वेक्टर की तरह यूज नहीं कर रहे हैं बच्चों, ये जो रेट्रोवायरस या आरएनए वायरस की बात कर रहे हैं ना ये, तो बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने क्या देखा कि कुछ वायरसेस में ऐसी सीक्वेंस प्रेजेंट है जो निमेटोड के आरएनए की साइलेंसिंग कर सकते हैं। तो क्या किया पैथो बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने कि उस वायरस का इन्फेक्शन करवा दिया प्लांट सेल पर। तो जब वो वायरस अपने आरएनए को अंदर भेजेगा, आरएनए से डीएनए बनाएगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से, और वो डीएनए जाकर प्लांट के जीनोम में अटैच होगा, तो आपका जीन उस प्लांट तक पहुँच जाएगा। अभी खत्म नहीं हुआ मैकेनिज्म, अब तो शुरू हुआ है, अभी तो आपने जीन को प्लांट सेल में पहुंचाया है। या फिर दूसरा सोर्स है इसका बच्चों, क्वेश्चन आया हुआ है मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स। ट्रांसपोजोन समझते हो क्या? ट्रांसपोजोन्स जंपिंग जीन्स को बोलते हैं। जिसने मेरा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का लेक्चर देखा है उसको याद होगा। जंपिंग जीन्स बताए थे ना मैंने कि जो रेपिटेटिव डीएनए है वो दो तरह का होता है, एक तो टेंडमली रिपीटेटिव, एक इंटरस्पर्स्ड। इंटरस्पर्स्ड वालों को बोलते हैं ट्रांसपोजोन्स। तो जब हमने ह्यूमन जीनोम को या ऑल ऑल ओवर जीनोम को स्टडी किया तो हमें उसमें भी कुछ ऐसी सीक्वेंसेस मिली जो उस निमेटोड के आरएनए को साइलेंट कर सकती हैं। तो ट्रांसपोजोन्स को निकाल कर भी आप प्लांट में डाल सकते हो। तो what are the two sources from where we get this gene? या तो रेट्रोवायरसेस या फिर ट्रांसपोजोन्स। क्लियर? ट्रांसपोजोन्स वो, और ये दोनों ही replicate via an RNA intermediate. ठीक है, तो तो क्या होता है देखना, अब डालेंगे कैसे, पहले तो सोर्स हो गया। आप इसके ना थोड़े से हल्के से नोट्स बना लेना जिससे आप बाद में उलझो नहीं कि इस मेथड के लिए पहले तो हमारे पास सोर्स ऑफ जीन क्या है, उसमें मैंने ये जो दो बताए ए और बी वो लिख लेना। फिर हमारे पास वेक्टर क्या है, हम भेज कैसे रहे हैं उस जीन को, तो वेक्टर के लिए यहाँ यूज करते हैं बच्चों एग्रोबैक्टीरियम को। कर लो, क्या दिक्कत है, टबैको मोनोकॉट है डाइकॉट है, टबैको सोलेनेसी फैमिली में आता है, पोटैटो फैमिली में है ना, तो तो डाइकॉट है तो आप एग्रोबैक्टीरियम के प्लाज्मिड में ये जो जीन आपने निकाला है उसको जोड़ दो, प्लाज्मिड को एग्रोबैक्टीरियम में डाल दो, एग्रोबैक्टीरियम का इन्फेक्शन करा दो प्लांट में, तो एग्रोबैक्टीरियम आपके जीन को प्लांट में डिलीवर करके आ जाएगा। ठीक है, अब प्लांट हो गया है रेजिस्टेंट, आप वो जो आपने प्लांट सेल्स बनाई है ना Genetically मॉडिफाई करके उनको कल्चर कर लो, नया प्लांट बन जाएगा टबैको का। अब जब आप उस टबैको प्लांट को ग्रो करोगे तो टबैको प्लांट कैसा है, ये खुद निमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट है। खुद कैसा है, निमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट है, और ये कैसे निमेटोड को रेजिस्ट करेगा उसमें आप ये मैकेनिज्म लिख लेना।
ये जो मैंने डायग्रामेटिकली बताया है, डायग्राम बना लेना कि ये प्लांट, या फिर ये वाला बना लेना, कोई भी बना लो। ये प्लांट Cell है, ये ऐसे जाकर निमेटोड में काम करेगा। चाहो तो एक चार्ट बना लेना छोटा सा, डायग्राम नहीं बनाना हो तो, कि पहले प्लांट Cell में ऐसा ही आरएनए बनेगा, मतलब एक आरएनए बनेगा, उस आरएनए के डाइसर से ऐसा ही आरएनए बनेंगे, फिर ऐसा ही आरएनए निमेटोड में जाकर अनजिपिंग हो जाएगी, अनजिपिंग के बाद जो एंटी सेंस स्ट्रैंड है वो जाकर पैथोजन के एमआरएनए की साइलेंसिंग कर देगा। ठीक है, क्लियर। तो ये निमेटोड रेजिस्टेंस का पूरा मैकेनिज्म आपको लिख लेना है। ओके, तो आपकी NCERT में क्या लिखा है, यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर, ये अलग से पूछ लेंगे तुमसे कि आरएनए इंटरफेरेंस मेथड में कौन सा वेक्टर यूज किया था टोबैको प्लांट में, निमेटोड स्पेसिफिक जीन, जो कि हमने कहाँ से आइसोलेट किया है, उन दोनों सोर्सेज से, were introduced into the host plant. The introduction of this gene or DNA was such that it produced both sense and antisense RNA. ये दो अलग-अलग आरएनए नहीं है, ये एक्चुअली में एक डब, इनको इसीलिए मैं कह रही हूँ आपको कि NCERT में बड़ा अजीब तरह से लिखा हुआ है, इनको लिखना चाहिए it produce double stranded RNA with, with sense and antisense strand. ये एक ऐसा आरएनए है जिसके एक स्ट्रैंड का नाम है सेंस स्ट्रैंड, दूसरे का नाम है एंटीसेंस स्ट्रैंड। ठीक है, ये कहाँ बना बच्चों, ये तो होस्ट में बना है। Now these two RNAs being complementary to each other formed a double stranded RNA. अच्छा, इन्होंने इस तरह से लिख दिया है, मतलब यही कहना चाह रहे हैं कि वो सीधा डबल स्ट्रैंडेड फॉर्म में नहीं बनता, एक सेंस स्ट्रैंड बनता है, एक एंटी सेंस बनता है, दोनों चिपक जाते हैं और उससे बनता है आपका एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। ठीक है, तो तुम ऐसे ही रहने दो जैसा NCERT में लिखा है। ठीक है, कि ये सेंस स्ट्रैंड बनाता है, एंटी सेंस बनाता है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। भाई सेंस और एंटी सेंस भी तो कॉम्प्लीमेंट्री है ना बच्चों, तभी तो ये आपस में बाइंड हो रखे हैं, है ना। तो क्योंकि ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, they form a double stranded RNA. इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए का नाम क्या है? इसी का नाम है siRNA, small interfering RNA, which initiate RNAi mechanism, यानी वो पूरा होस्ट में जाता है, पैथोजन में जाके क्या क्या करता है वो सब, and silenced the specific mRNA of nematode. The consequence was that the parasite could not survive in a transgenic host, एक ऐसा होस्ट जिसमें वो जीन एक्सप्रेस कर रहा है खुद को, ठीक है, and the transgenic plant got itself protected from the parasite. ठीक है, अगेन आई एग्री, यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स करके लिखा हुआ है, थोड़ा सा उलझाया हुआ लिखा है, क्लियर कट नहीं बताया है, इसलिए आप इसके छोटे से नोट्स बना के रखना। एक तो आरएनए इंटरफेरेंस मेथड क्या होता है उसका एक चार्ट बना के रखना बहुत शॉर्ट में, ये जो मैंने बनाया है, ठीक है, पूरा डायग्राम नहीं बनाना चाहो तो ये वाली सीक्वेंस बना लेना। और, और ये जो है इसकी तीन चीज़ें कि इस जीन का सोर्स कहाँ है, इसका वेक्टर क्या है, और फिर प्लांट में जाकर ये कैसे रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है, इसमें वापस वही मैकेनिज्म आ जाएगा, that is RNA interference method, ये लिख लेना।
डन, समझ में आ गया क्या? एग्रीकल्चरल एप्लीकेशंस एकदम अच्छे से क्लियर है। आगे बढ़े। हाँ बच्चों, तो अब हम बात करते हैं इसकी मेडिकल एप्लीकेशंस की। मेडिसिन फील्ड में तो भाई बायोटेक ने तहलका मचा रखा है। मेडिसिन फील्ड में तो बहुत सारी जो भी नए डायग्नोस्टिक मेथड्स हैं, मेडिकेशंस हैं, उनमें बायोटेक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं एग्जांपल आपको बार बार देती हूँ, इंसुलिन है ना। डायबिटीज़ के पेशेंट्स तो लगातार तेज़ी से बढ़ ही रहे हैं और डायबिटीज़ के पेशेंट्स को लास्ट में इंसुलिन लेना ही पड़ता है। इतना इंसुलिन कहाँ से लाते हम? अगर बायोटेक ने हमको Genetically engineered Insulin नहीं दिया होता तो इंसुलिन का प्रीवियस सोर्स क्या था? मैंने आपको बताया था, कैटल्स वगैरह से निकाला जाता था, कैटल्स को मार देते थे, स्लॉटर कर देते थे पिग्स वगैरह को, फिर उनके पेनक्रियाज में जो भी इंसुलिन है उसको निकाल कर मेडिसिन बनाई जाती थी, मतलब उसी को कमर्शियल किया जाता था। तो वो तो एक लिमिटेड अमाउंट में ही है और अनएथिकल मेथड भी है ना, ऐसा हम अपने अपने भले के लिए कैटल्स को मार रहे हैं। ओके, तो, तो जेनेटिक इंजीनियर्स ने कहा कि भाई ये सब की ज़रूरत नहीं है, हम तुमको ऐसे बैक्टीरिया मॉडिफाई करके देंगे जो तुम्हारे लिए इंसुलिन बनाएंगे, तुम उन्हें कल्चर करते रहना और उनसे इंसुलिन निकालते रहना, और वही हुआ। ठीक है, तो मेडिकल फील्ड में जैसे इंसुलिन, ये तो एक एग्जाम्पल है, ऐसे बहुत सारे एंजाइम्स हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, प्रोटीन्स हैं जिनकी ज़रूरत मेडिकल इंडस्ट्री को हमेशा रहती है, और Biotechnology या जेनेटिक इंजीनियर्स उनको बनाने वाले जीन्स को बैक्टीरिया में शिफ्ट कर कर हमको दे देते हैं कि लो भाई ये आपका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, आप बनाओ जितना बनाना है। ठीक है, तो the RDT, recombinant DNA technology, have made immense impact in the area of healthcare by enabling mass production of safe and more effective therapeutic drugs. Safe क्यों कहा गया है? क्योंकि कई बार जब इनको हम एनिमल सोर्सेज से लेते हैं ना, तो कुछ लोगों में ये चीज़ें एलर्जी भी कर देती हैं, बट अगर हमने ह्यूमन इंसुलिन बनाने वाला जीन यूज़ किया है तो उसमें एलर्जी होने का सवाल ही नहीं उठता। तो ये दवाइयाँ ज़्यादा सेफ होती हैं और ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं, मास प्रोडक्शन कर सकते हैं इनका। Further the recombinant therapeutics, therapeutics यानी वही दवाइयाँ, do not induce, आ गया ना, do not induce unwanted immunological response. Immunological response यानी एलर्जी, ये एलर्जिक रिएक्शंस भी नहीं करते। As common in case of similar product isolated from non human source. अगर आप किसी एनिमल सोर्स से उसको निकाल के ह्यूमंस को देते तो कई के, कुछ केसेस में वो एलर्जिक रिएक्शन कर देते हैं, पर ऐसा कुछ भी, अ, रिकॉम्बिनेंट थेरेप्टिक्स के केसेस में नहीं होता। ओके, एट प्रेजेंट एक डेटा दिया है आपको, हालांकि अब तक तो ये चेंज हो चुका होगा, 30 recombinant therapeutics have been approved for human use over world, पूरे वर्ल्ड वाइड। उनमें से इंडिया में 12 आर अवेलेबल।
ऑल ओवर वर्ल्ड तीस तरह के थेराप्टिक्स अभी तक डेवलप किए जा चुके हैं, अप्रूव हो चुके हैं, और उसमें से बारह इंडिया में एट प्रेजेंट अवेलेबल हैं, ठीक है। बट मुझे जहाँ तक लगता है ये डेटा अब चेंज हो गया होगा, नहीं NCERT में किया नहीं, ठीक है। नाउ सबसे पहला use genetically engineered insulin. Management of adult, पहले थोड़ा सा डायबिटीज़ के बारे में बताया, हम अच्छे से पढ़ चुके हैं। एडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़ किसको कहते हैं? टाइप टू। मैंने बताया था ना आपको डायबिटीज़ पढ़ाते वक्त, एक तो टाइप वन होती है कॉन्जेनाइटल बाय बर्थ पैनक्रियाज में कोई डिफेक्ट है, और दूसरी होती है टाइप टू, लाइफस्टाइल, जीन्स वगैरह की वजह से होती है, है ना। Is possible by taking insulin at regular time interval. What would a diabetic patient do if enough human insulin was not available? You would soon realize that one would have to isolate and use insulin from other animals. Would the insulin isolated from other animals be just as effective as that by human body itself? पूछ रहा है वो तुमसे कि अगर जो आज के समय में हम इतना सारा ह्यूमन इंसुलिन यूज़ कर रहे हैं, अगर वो ह्यूमन इंसुलिन ना हो के कोई एनिमल इंसुलिन होता तो पहली बात तो क्या वो इतना इफेक्टिव होता, और दूसरा क्या उसकी वजह से एलर्जी नहीं होती। Now imagine if bacterium were available that could make human insulin. Suddenly the whole process becomes so simple. You can easily grow a large quantity of bacteria and make as much as insulin as you need. Think about whether insulin can be orally administered to diabetic patients. Hmm? अच्छा, यहाँ पे आपको एक और फैक्ट बताया है, ये भी मैंने आपको पहले डायबिटीज़ पढ़ाते वक्त बताया था बच्चों। इंसुलिन की कभी भी गोलियां नहीं होती हैं, टैबलेट्स, पिल्स नहीं होती हैं, इंसुलिन ओरली नहीं दिया जा सकता। क्यों? क्योंकि इंसुलिन एक प्रोटीन है and it will be metabolize. अगर इसको ओरल ट्रैक से लेंगे तो जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में एंजाइम्स हैं वो इसका डाइजेशन कर देंगे, ये पहुंचेगा ही नहीं ब्लड तक। Insulin get digested in GIT, इसलिए इसका ओरल एडमिनिस्ट्रेशन नहीं होता बच्चों। आपको पता होगा डायबिटीज़ के लोग जो इंसुलिन लेते हैं वो इंसुलिन के इंजेक्शन्स लेते हैं। इंजेक्शन को हल्का सा वो ऐसा इंजेक्शन होता है, बार बार डेली लेना होता है, खाने से पहले लेना होता है, तो बार बार तो डॉक्टर के पास जा नहीं सकते, तो उसे इस तरह बनाया गया है कि उसमें जो निडल होती है हल्का सा बस जैसे पिन हम लगाते हैं बस वैसे स्किन में डालना होता है और इंजेक्ट कर देना होता है, वो पहुंच जाता है, ठीक है। सेल्फ इंजेक्शंस होते हैं इसके, clear. Now insulin used for diabetes, बताया है आपको कि पहले के टाइम में ये जो इंसुलिन यूज होता था it was extracted from pancreas of slaughtered cattles and pigs, which was very unethical. Even ये जो एनिमल सोर्स का इंसुलिन था इंसुलिन था it though caused some patients to develop allergy और other type of reactions to the foreign protein. Insulin consist of two short polypeptide chains. अच्छा, प्रोटीन ये ऐसे करते हैं, एकदम से नई चीज़ शुरू कर देते हैं। एक तो ये पार्ट हो गया, एक तो इंसुलिन से रिलेटेड हो गया कि क्यों ह्यूमन इंसुलिन को डेवलप करने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि एनिमल इंसुलिन के दो ड्रॉबैक बताए हैं। पहला लिमिटेड क्वांटिटी में है, दूसरा कई बार रिएक्शन कर देता है, और तीसरा ये एक अनएथिकल मेथड है, है ना। तो तो आ, हमने जेनेटिक इंजीनियर्स ने कहा भाई हम ह्यूमन इंसुलिन डेवलप करेंगे, पर उससे पहले हमें इंसुलिन का स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। तो आपको यहाँ पर NCERT ने इंसुलिन के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है, समझना, डायग्राम से ही समझ लो। इंसुलिन अगर आपको याद हो बच्चों तो इंसुलिन ना एक क्वाटरनरी प्रोटीन है, मैंने पढ़ाई थी आप लोगों को Biomolecules में, primary, secondary, tertiary and quaternary. Quaternary proteins वो होती हैं जिनमें दो या दो से ज़्यादा तरह की पॉलीपेप्टाइड चेन्स हों। तो इंसुलिन के पास भी दो तरह की चेन्स होती हैं, एक होती है ए चेन, एक होती है बी चेन। एक का नाम है ए पॉलीपेप्टाइड है तो सब अमीनो एसिड्स की चेन, एक का नाम है ए, एक का नाम है बी। ये जो ब्लू कलर से दिखाई है ए है, ये जो ग्रीन कलर से दिखाई है बी पेप्टाइड है, ठीक है। ए पेप्टाइड आपको दिख ही रहा है, थोड़ी छोटी होती है, इसमें होते हैं तीस अमीनो एसिड, सॉरी छोटी है तो इक्कीस अमीनो एसिड, और बी पेप्टाइड में होते हैं बच्चों तीस अमीनो एसिड, ठीक है। टोटल कितने हो गए? 51 अमीनो एसिड्स। तो इंसुलिन एक ऐसा प्रोटीन है जिसमें 51 अमीनो एसिड्स होते हैं, दो चेन्स होती हैं ए और बी, ओके। पर इंसुलिन को जब आप देखोगे, जब पेनक्रियाज इंसुलिन को प्रोड्यूस करता है ना, तो अगेन इनएक्टिव फॉर्म में करता है, और इसका नाम है प्रो इंसुलिन, क्योंकि ये जो ए और बी चेन है ये आप देख रहे हो आपस में तो जुड़ी हुई है, ये कौन से बॉन्ड्स हैं? These are disulphide bonds. लिख देना, ये जितने भी बॉन्ड्स आपको दिख रहे हैं ना इंसुलिन में बच्चों, ये सब डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं। जब आप वो पढ़ोगे ह्यूमन हेल्थ, वहां पर भी आएंगे ये, एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर में भी डाइसल्फाइड बॉन्ड्स होते हैं, इंसुलिन में भी होते हैं, ठीक है। एंटीबॉडी भी तो एक प्रोटीन ही है। तो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स क्या करते हैं, इन चेन्स को आपस में जोड़े रखते हैं। ए और बी को जोड़ रखा है क्या इन्होंने? कुछ बॉन्ड ए में इंटरनली भी हैं, ये देखो ये रहा एस, ठीक है भाई। और एक एक्स्ट्रा ग्रे कलर की चेन आपको दिख रही है क्या, इसका नाम है सी पेप्टाइड। ये जो एक्स्ट्रा चेन आपको दिख रही है, this is C peptide, C chain, ठीक है। जब इंसुलिन के स्ट्रक्चर को स्टडी किया गया तो क्या मिला कि जब पेनक्रियाज इंसुलिन बनाता है तो प्रो इंसुलिन की फॉर्म में बनाता है, पर जब इस इंसुलिन को एक्शन करना होता है तो ये सी पेप्टाइड अलग हो जाता है, फ्री हो जाता है। देखो सी हट गया, ए और बी अभी भी आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये जो ए और बी पेप्टाइड आपस में जुड़े हुए हैं उसी को आप कहते हो इंसुलिन मॉलिक्यूल। तो what is the difference between pro insulin and insulin? Pro insulin में तीनों चेन्स हैं, ए और बी आपस में तो जुड़ी हुई हैं, सी के थ्रू भी जुड़ी हुई हैं, इसका एंड और इसका एंड। जबकि इंसुलिन में सिर्फ ए और बी रह गए, सी अलग हो गया है, ठीक है। तो पहले तो साइंटिस्ट ने ये पता लगाया कि देखें ह्यूमन सेल में एक ही जीन तीनों चेन को बना रहा है क्या, कैसे पॉसिबल है? जब तीनों चेन में अमीनो एसिड्स की सीक्वेंस अलग अलग है तो जीन भी अलग अलग है। तो प्रो इंसुलिन को बनाने के लिए हमारे पास तीन जीन्स होते हैं, एक ए चेन बनाता है, एक बी चेन बनाता है, एक सी चेन बनाता है।
तो जो भी टीम इसको डेवलप कर रही थी उनने कहा यार हम सी चेन क्यों बनाएं, हमें क्या पड़ी है कि हम प्रो इंसुलिन की फॉर्म में बनाएं, फिर इंजेक्ट हो, फिर अंदर जाके एक्टिव हो। वो तो नेचर इसलिए करती है कि उनको इंसुलिन बना बना के स्टोर करना है, हमें थोड़ी ना करना है। हमें तो बस पेशेंट को इंजेक्शन देना है, वो, वो जब खाना खाएगा इंसुलिन एक्ट कर देगा, खाने से ही पहले लिया जाता है वो इंसुलिन, ठीक है। तो क्यों ना हम सिर्फ डायरेक्टली मेच्योर इंसुलिन ही बनाए ना। तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि हमारी सेल में सिर्फ उन्हीं दो जीन्स को अलग किया जो ए और बी पेप्टाइड के लिए कोड करते हैं। ये अलग, सपोज ये अलग क्रोमोसोम पर अलग पे हो सकता है, सेम पर भी हो, उससे हमें मतलब नहीं है। हमें इस बात से मतलब है कि उन्होंने एक तो उस जीन को आइडेंटिफाई किया जो कोड करता है ए पेप्टाइड के लिए, और दूसरा उस जीन को आइडेंटिफाई किया जो कोड करता है बी पेप्टाइड के लिए। दोनों के लिए अलग अलग जीन है ना। सी पेप्टाइड वाले जीन का तो हमें कुछ करना ही नहीं है। और अब इन जीन को आइसोलेट किया ह्यूमन सेल से, पहले डीएनए फिर जीन, उसको बैक्टीरिया में डाला, पहले प्लाज्मिड से जोड़ा फिर बैक्टीरिया में डाला। बैक्टीरिया कौन सा लिया, ई कोलाई। सेलेक्टेबल मार्कर से पता कर लिया कि किस में गया है किस में नहीं। जो भी रिकॉम्बिनेंट सेल्स हैं उनको बायोरिएक्टर से कल्चर कर लिया और डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग से इंसुलिन निकाल लिया। लेकिन इंसुलिन कैसे निकलेगा? बैक्टीरिया को थोड़ी ना पता है कि मुझे दोनों चेन्स को आपस में जोड़ना है। अगर आपने बैक्टीरिया में ए और बी जीन अलग अलग डाला है तो ए पेप्टाइड बनेगा और बी पेप्टाइड बनेगा। तो जब इन दोनों चेन्स को बैक्टीरिया से निकालते हैं बच्चों, तो उसके बाद इनको लेबोरेटरी में जोड़ना भी पड़ता है। This is the last challenge कि इनको जोड़ें कैसे। तो इनको सक्सेसफुली इन्हीं बॉन्ड्स के थ्रू, डाइसल्फाइड बॉन्ड्स के थ्रू जोड़ा गया और इस मेच्योर इंसुलिन का कमर्शियलाइजेशन कर दिया गया। ये सारा काम किया था 1983 में एक अमेरिकन कंपनी एली लिली ने। Very very important, Eli Lilly scientist का नाम नहीं है, एकदम से पढ़ने में लगता है कोई साइंटिस्ट है। It is an American company जिसने क्या किया, दो डीएनए सीक्वेंसेस प्रिपेयर की ए और बी के लिए, ठीक है, जिनसे दोनों चेन का अलग अलग प्रोडक्शन हुआ एंड वही प्लाज्मिड में इंट्रोड्यूस करके कौन सा bacteria, E coli. Then chain A and B were produce separate separately, ध्यान रखना अलग अलग बनाया गया इनको, एक्सट्रैक्टेड, फिर इनको एक्सट्रैक्ट किया and combined by creating disulphide bonds to form human insulin. क्या हम ह्यूमन इंसुलिन को ह्यूम्यूलिन कह सकते हैं? ह्यूम्यूलिन, यस, इसको ह्यूम्यूलिन भी कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया क्या आपको? तो पहले आपको यहाँ पर इंसुलिन का स्ट्रक्चर बताया है कि इंसुलिन में दो शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं। ध्यान रखना क्वेश्चन में प्रो इंसुलिन लिखा है या इंसुलिन लिखा है। इंसुलिन लिखा है तो दो, और प्रो इंसुलिन लिखा है तो तीन, ठीक है। दैट आर लिंक्ड टुगेदर, कौन से बॉन्ड्स? डाइसल्फाइड बॉन्ड्स, जो बाद में आर्टिफिशियली क्रिएट किए गए थे। In mammals including human, insulin is synthesized as pro hormone, जैसे कोई प्रो एंजाइम होता है बिल्कुल वैसे ही, and it need to be processed before it become a fully mature hormone. इस प्रोसेसिंग में क्या करती है बॉडी? एक्स्ट्रा स्ट्रेच जो है सी पेप्टाइड उसको हटा देती है, क्योंकि ये C peptide is not present in the mature insulin and is removed during maturation into insulin, ठीक है। तो the main challenge for production of insulin using rDNA technique was getting insulin assembled into a mature form. तो उन्होंने इस तरह से इसको किया कि पहले हम तीनों को बनाएंगे, फिर उसको कन्वर्ट करेंगे, दो को बना लो और डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़ दो, ठीक है। ये थी इंसुलिन की कहानी। और क्या करके दिया हमें Biotechnology ने? वेरी इंटरेस्टिंग। एक और चीज़ जो हमें Biotechnology ने करके दिया बच्चों, वो है Gene therapy. Gene therapy क्या होती है ये Gene therapy? देखना, कई बार बताया मैंने तुम्हें जेनेटिक्स पढ़ाते वक्त कि बायोटेक ने ये भी पॉसिबल कर दिया है कि वैसे तो जेनेटिक डिसऑर्डर्स का कोई परमानेंट इलाज होता नहीं है। अगर कोई बच्चा सिकल सेल एनीमिया या हीमोफीलिया के साथ बॉर्न हुआ है तो हुआ है भाई, उसको बस सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते रहो, कोई और तो इलाज है नहीं। लेकिन जेनेटिक इंजीनियर्स कहते हैं क्यों ना हम उस बच्चे में एम्ब्रियोनिक स्टेज पे ही पता लगा लें कि इसको ये डिफेक्ट है कि नहीं, दैट यू नो एमनियोसेंटेसिस से पता लगाया जा सकता है, और उसी एम्ब्रियोनिक स्टेज पर उसकी बॉडी से कुछ सेल्स निकाल कर उन सेल्स को Genetically engineered कर दें। अगर मान लो उसमें सिकल सेल एनीमिया का डिफेक्टिव जीन है तो उस जीन की जगह हम एक हेल्दी जीन लगा दें, और उन एक सेल में नहीं, कुछ नंबर ऑफ सेल्स में, और उन Genetically मॉडिफाइड सेल्स को वापस एम्ब्रियो में डाल दें, क्योंकि वो अभी डिवाइडिंग सेल्स हैं। तो नो डाउट हम ये नहीं कह रहे कि एम्ब्रियो की सारी सेल्स को हम मॉडिफाई कर देंगे, कुछ पर्टिकुलर सेल्स को हमने मॉडिफाई करा, उन सेल्स को वापस एम्ब्रियो में डाल दिया, तो अब एम्ब्रियो की बॉडी में नॉर्मल हीमोग्लोबिन बनाने वाला जीन भी है। पहले तो था ही नहीं वो जीन, अब आपने कुछ Genetically मॉडिफाइड सेल डाली है तो है, जैसे जैसे सेल डिवाइड करेंगी वो जीन भी मल्टीप्लाई होगा, डिवाइड करेगा, तो एम्ब्रियो की काफ़ी हद तक सेल्स में वो जीन होगा, और वो क्या करेगा, जब उसका बर्थ होगा तो उसमें एक नॉर्मल हीमोग्लोबिन भी होगा। चाहे से आपने इसीलिए इसीलिए ऐसा बोलते हैं कि Gene therapy को एम्ब्रियोनिक स्टेज में जितनी अर्लियर स्टेज पे कर दोगे उतनी ही ज़्यादा इफेक्टिव होगी। क्योंकि मैं आपको कह रही हूँ ना, अगर एक एज के बाद करोगे, मान लो बर्थ के बाद कर रहे हो, तो पहली बात तो आपको उस जीन को रिप्लेस करने के लिए उसी पर्टिकुलर ऑर्गन से सेल्स निकालनी पड़ेंगी जहाँ वो काम करता है जीन, है ना। एम्ब्रियोनिक स्टेज में जब सेल्स मल्टीप्लाई कर रही हैं, अगर डिफ्रेंशिएट ही नहीं हुई हैं अभी, तभी आपने सेल्स को मॉडिफाई कर दिया, तो फिर तो आपने उस डिसऑर्डर को उसकी बॉडी से लगभग ख़त्म कर दिया, ठीक है। वही जितना लेट करोगे उतना ही नंबर ऑफ सेल्स बढ़ता जाएगा, या तो आप सारी सेल्स में जेनेटिक मॉडिफिकेशन करो, या कुछ सेल्स डिफेक्टिव जीन के साथ रह जाएंगी, कुछ हेल्दी जीन के साथ रह जाएंगी। तो अभी हैं इस पर कुछ इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं जिसकी वजह से इतनी कॉमन नहीं है ये Gene therapy. पर हाँ, इसमें कुछ केसेस इसके सक्सेसफुली किए भी गए हैं। एम्ब्रियोनिक स्टेज का तो नहीं, लेकिन आपकी बुक में एक फोर इयर्स की बच्ची पर ये ट्रीटमेंट किया गया था 1990 में, उसका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। पहले समझ लो Gene therapy क्या है। If a person is born with a hereditary disease, can a corrective therapy be taken for such a disease? Gene therapy is an attempt to do this. What is gene therapy? It is a collection of methods that allow correction of a gene defect that has been diagnosed in a child or embryo. Child में भी कर सकते हैं, करा, करा भी गया है, पर वही उसको रिपीट करना पड़ेगा, उसकी इफेक्टिवनेस उतनी अच्छी आएगी जितना आप अर्ली एम्ब्रियो पर करोगे। हेयर जीन्स आर इंसर्टेड, इसमें बेसिकली करते क्या हैं, हेल्दी जीन को इंसर्ट करते हैं पर्सन के सेल या टिश्यू में to treat a disease. It involve delivery of a normal gene into the individual or embryo to take over the function and compensate for the non-functional gene. Suppose कोई ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें जीन फंक्शन ही नहीं कर रहा है, कोई कमी है बॉडी में किसी चीज़ की, चलो हीमोग्लोबिन का तो अलग केस था, कमी है, मान लो पीकेयू है, उसमें फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज बनाने वाला एंजाइम ही नहीं है, तो आपने एम्ब्रियो की कुछ सेल्स निकाली, उसमें वो जीन डाल दिया, अब उसकी बॉडी में एंजाइम बनेगा तो उसको पीकेयू नहीं होगा। ठीक है, क्लियर। तो इस तरह से Gene therapy की जाती थी। तो वरदान है मेडिकल इंडस्ट्री के लिए, सारे अगर सबके लिए Gene therapy बन जाए सारे जेनेटिक डिसऑर्डर्स के लिए और उसको एम्ब्रियोनिक स्टेज पे हम कर सकें तो most of the genetic disorders तो खत्म हो जाएंगे, है ना। तो, तो first clinical gene therapy very very important, बहुत बार क्वेश्चन आया है बच्चों। जो फर्स्ट क्लिनिकल Gene therapy की गई वो एक चार साल की बच्ची पर की गई 1990 में, 1990 में, जिसको एक डिसऑर्डर है जिस था जिसका नाम है एडीए डेफिशिएंसी। ये डिसऑर्डर का नाम याद रखना है आपको, एडिनोसिन डी एमिनेज, एडीए। फिर कई बार कंफ्यूजन होता है, ए डी ए, एडिनोसिन डी एमिनेज, ये एंजाइम है, इसकी डेफिशिएंसी थी इस बच्ची में। पहले तो समझो ये एंजाइम करता क्या है। ये जो एंजाइम है बच्चों ADA, it helps in maturation of lymphocytes, maturation of lymphocytes. हमारी बॉडी में लिम्फोसाइट्स होती हैं क्या? Blood cell, B lymphocyte, T lymphocyte, कहाँ बनती हैं ब्लड सेल्स? अब ऐसा तो कोई बच्चा नहीं है जिसको ये भी नहीं पता, हम ट्वेल्थ के एंड पर आ गए हैं, बताया था बोन मैरो में बनती है ना ब्लड सेल्स। तो बोन मैरो में बी लिम्फोसाइट तो बोन मैरो में मेच्योर हो जाती है और टी लिम्फोसाइट थाइमस में जाकर मेच्योर होती हैं। पर कहीं भी मेच्योर हो रही हूँ, जब ये मेच्योर होती हैं तो इनको एडीए बनाना पड़ता है। अगर इनके अंदर एडीए एंजाइम बनेगा तो, तो ये मैच्योर होंगी, वरना नहीं हो पाएंगी, इमेच्योर रह जाएंगी। अगर ये इमेच्योर रह गई तो सोल्जर्स कैसे, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट तो हमारी सोल्जर्स है ना, फाइट करती है ना पैथोजेंस के साथ, तो उस पर्सन की इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर होगी कि नहीं? जेनेटिक डिसऑर्डर है, जेनेटिक डेफिशिएंसी है उसमें एडीए की, लिम्फोसाइट्स मैच्योर ही नहीं होंगी। और ऐसे पर्सन को बच्चों सीवियर S C I D, severe combined immunodeficiency syndrome होता है। ये नाम NCERT में नहीं है, बट प्लीज़ लिख लो, पीवाईक्यूज में कई बार आया है ये नाम। जिनमें एडीए की कमी होती है उनमें जो डिजीज़ है, जो सिंड्रोम है, उसका नाम है S C I D. Disease लिख लो, severe combined immunodeficiency disease, S C I D, very very important, S C I D याद रखना, एस सी आई डी। ये जो पूरा केस डिस्कस किया आपसे, it is regarding the S C I D, severe combined immunodeficiency. B lymphocyte, T lymphocyte दोनों ही मैच्योर नहीं हो पा रही है and person is highly immunodeficient, ठीक है। जैसे एक आप पढ़ते हो एड्स के बारे में, एड्स तो एक इन्फेक्शियस डिसऑर्डर है, उसमें तो एचआईवी का इन्फेक्शन हो गया, वो टी लिम्फोसाइट्स पर अटैक करेगा, उनको मार देगा, जिसकी वजह से इम्यूनिटी कम हो जाएगी। यहाँ पर लिम्फोसाइट मैच्योर ही नहीं हो पा रही हैं, है ना, इस वजह से। और जनरली जिन बच्चों को ये डिसऑर्डर होता है उनको बच्चों बहुत ज़्यादा, अगर उन्हें ज़िंदा रखना है तो बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड हाइजीनिक इन्वायरमेंट में रखना पड़ता है, एकदम बंद जगहों में, जहाँ पर है ना बस उसको उसकी ऑक्सीजन वगैरह मिल रही हो, कोई भी माइक्रोब वगैरह नहीं हो, ठीक है। जनरली अपने इंडिया में तो ऐसे सिस्टम्स हैं ही नहीं, तो ये बच्चे बॉर्न होने के थोड़े दिनों में ही मर जाते हैं, क्योंकि इन्फेक्शन नहीं हो, ऐसा कैसे पॉसिबल है। हमारे चारों तरफ पैथोजन्स हैं, हमेशा बॉडी में जाते रहते हैं, वो तो हमारा इम्यून सिस्टम हमें बचा के रखता है। बच्चे का इम्यून सिस्टम ही वीक है तो कैसे बचेगा वो, है ना। फॉरेन कंट्रीज़ में हैं कुछ ऐसे, मैंने देखे थे बड़े बड़े बलून्स टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनके अंदर रखना पड़ता है, है ना। तो, तो इस डिजीज़ का ट्रीटमेंट ढूंढा गया कि वो पर्सन में क्यों है ये बीमारी, क्योंकि उसमें जीन ही नहीं है एडीए बनाने वाला। तो क्या करा, उस बच्ची के ब्लड से, ये देखो क्या करा इसमें समझना कि ये जो बच्चा है जिसको ये बीमारी है, डायग्रामेटिकली समझ लो, इससे कुछ सेल्स को निकाला गया, ब्लड में से सेल्स को निकालना आसान है, ठीक है, और उन सेल्स को निकाल कर, ये रही सेल्स, ठीक है, कल्चर मीडिया में रख लिया जिससे मर ना जाए सेल्स, ये मेच्योर है, मेच्योर तो हो नहीं पा रही हैं। इन सेल्स में जीन भेज दिया, कैसे भेजा, रेट्रोवायरस वेक्टर को यूज़ करके। रेट्रोवायरस में हमने वो जीन इंसर्ट कर दिया ह्यूमन सेल से निकाल कर जो एडीए बनाता है, और रेट्रोवायरस का इन्फेक्शन करा दिया। जब रेट्रोवायरस अपना आरएनए भेजेगा तो हमारा जीन भी पहुंच जाएगा। वो आपको पता है कि मैंने बता रखा है कि जब भी रेट्रोवायरस यूज़ करते हैं तो वायरस अंदर जाकर सीडीएनए बनाता है और फिर वो सीडीएनए होस्ट के जीनोम में इंसर्ट हो जाता है, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। तो अब ये सेल्स Genetically मॉडिफाइड सेल्स हैं क्या? इनमें पहले इंसुलिन, अ, एडीए बनाने वाला जीन नहीं था, अब है। कैसे भेजा आपने? रेट्रोवायरस से। निकाला कहाँ से जीन को? बट ऑब्वियस एक ह्यूमन सेल से, ठीक है, सोर्स डीएनए वेक्टर डीएनए को मिलाकर वही सेम प्रोसेसर। अब इन सेल्स को वापस उस बच्ची के ब्लड में डालना है। सेल्स को निकाल भी सकते हैं, डाल भी सकते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर दो या ब्लड में से सेल्स निकाल लो, डाल लो, नो प्रॉब्लम, ठीक है।
जब ये सेल्स इस बच्चे की बॉडी में गई तो ये एडीए बनाएंगी ना, एडीए बनाएंगे तो मैच्योर हो जाएंगी, मैच्योर होकर अपना काम करेंगी, फाइट करेंगी पैथोजेंस के साथ। ओके, तो पर, पर इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या है, अगर आप एडल्ट ऑर्गेनिज्म में ये कर रहे हो, आफ्टर बर्थ कर रहे हो, तो आपको ये थेरेपी बार बार रिपीट करनी पड़ेगी ना बच्चों, क्योंकि ये जो लिम्फोसाइट्स हैं ये इमॉर्टल तो है नहीं, they are not immortal. या तो ये इमॉर्टल सेल्स होती कि ये कभी मरेंगी नहीं, हमेशा रहेंगी उस बच्चे की बॉडी में, तो एडीए बनाती रहेंगी। इनकी तो जैसे ही लाइफ खत्म होगी दे दीज सेल्स will die, फिर आपको कुछ सेल्स निकालनी पड़ेगी, सिम्टम आने लगेंगे इन्फेक्शंस के, सेल्स निकालो, मॉडिफाई करो, डालो, लेबोरेटरी में बना लो कुछ सेल्स, हर थोड़े दिनों में, हर थोड़े मंथ्स में जो भी लाइफ स्पैन है उसके बाद सेल्स का जो भी लाइफ स्पैन है उसके बाद बच्चे में इंजेक्ट करो। तो अगर Gene therapy आफ्टर बर्थ की जाती है, एक तो कॉस्टली ट्रीटमेंट है, ऊपर से बार बार करवाना पड़ रहा है, इसीलिए अभी मैंने कहा आपको कि इसके इम्प्लीमेंटेशन इतने अच्छे से नहीं हो पाए हैं, है ना। ये तभी ज़्यादा सक्सेसफुल है जब इसको एम्ब्रियोनिक स्टेज में डिवाइडिंग सेल्स में ही कर दिया जाए। ओके, समझ में आ गया कैसे करते हैं Gene therapy? तो देखो क्या लिखा है, पहले तो इस एंजाइम के बारे में बताया है, this enzyme is crucial for the immune system to function. क्यों, उसका रीज़न मैंने यहाँ लिख दिया है, पूछ लेंगे तुमसे। ये एंजाइम हमारे सबके इम्यून सिस्टम के लिए हाईली क्रूशियल एंजाइम है बच्चों। क्यों? क्योंकि हमारी लिम्फोसाइट्स को यही मैच्योर करवाता है। The disorder is caused due to deletion of the gene for this enzyme. Deletion type of mutation है ये एक। In some children ADA deficiency can be cured. अच्छा हाँ, Gene therapy तो अब आई है, उससे पहले इसको कैसे ट्रीट करते थे पता है? इसके तीन ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ हैं। एक तो इसमें क्या करते हैं, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन भी कर सकते हैं। क्या, कहाँ बन रही हैं ये सेल्स? बोन मैरो में। अगर इस पर्सन, इस बच्चे के, इस डिजीज्ड पर्सन के मैचिंग का कोई डोनर मिल जाए, पहली बात तो मैचिंग का डोनर मिलना ही मुश्किल होता है, मैंने आपको समझा रखा है कि ज़रूर चाहे हमारे रियल पेरेंट्स, चाहे हमारे सिबलिंग्स हों, चाहे हमारे पेरेंट्स हों, कितना भी नियर रिलेटिव हो हमारा, पूरे एंटीजन्स मैच करना पॉसिबल नहीं होता है, है ना। तो अगर कोई नियर डोनर मिल भी जाए तो क्या करना है, उसके बोन मैरो को निकालकर इस बच्चे में ट्रांसप्लांट करना है। पर जैसे मैंने बोल दिया वैसे नहीं होता। बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एक बहुत मेजर सर्जरी होती है, कई बार जान जाने तक का भी रिस्क रहता है। ओके, और वो बोन मैरो जो आपने एक डोनर से निकाल कर इस बच्चे में डाला है, क्या पता वही रिएक्ट कर दे, बॉडी उसको अपना दुश्मन समझ के उस पर अटैक कर दे, बॉडी में रिएक्शन हो जाए। कोई भी transplantation, not only bone marrow, kidney transplant, liver transplant, her transplant में जान का खतरा तो रहता है, इसीलिए इम्यूनोसप्रेसेंट्स दिए जाते हैं, है ना। ऑलरेडी बेचारे की इम्यूनिटी कम है, तुम और इम्यूनोसप्रेसेंट दे रहे हो। तो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन इस डिजीज़ को ट्रीट करने का एक क्योर तो है बट बहुत रिस्की है। कैसे क्योर है वो समझ आ गया ना तुम्हें? अगर हेल्दी पर्सन का बोन मैरो इसकी बॉडी में डालोगे तो बोन मैरो में सेल्स गई, वो सेल्स तो हेल्दी सेल्स हैं, वो सेल्स डिवाइड करके लिम्फोसाइट्स बनाएंगी, लिम्फोसाइट्स में एडीए है तो वो तो मैच्योर हो जाएंगी, तो बहुत हद तक, और क्योंकि आपने बोन मैरो ट्रांसप्लांट किया है तो लगातार उसमें डिवाइडिंग सेल है, तो अगर एक बार सक्सेसफुल हो गई सर्जरी तो फिर उस बच्चे को ये डिसऑर्डर से राहत मिल जाएगी, क्योंकि अब उसकी बॉडी में एडीए बनाने वाला जीन उसकी डिवाइडिंग सेल्स में आ गया है, ठीक है। बट क्यों इसको यूज़ नहीं करते मैंने बताया, तो डोनर ही नहीं मिलता, मिलता है तो रिस्की भी रहता है ऑपरेशन, ठीक है। तो कुछ लोगों के लिए एक और ट्रीटमेंट निकाला गया, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, कि हर थोड़े दिनों में एडीए के इंजेक्शंस दे दो, एंजाइम को रिप्लेस करो, जिस भी तरीके से एडीए को उसकी बॉडी में पहुंचाओ वो लिम्फोसाइट्स को मैच्योर करे, इसको क्या कहते हैं, enzyme replacement therapy. But again ये भी परमानेंट नहीं है, बार बार आपको इंजेक्ट करना पड़ेगा, है ना। In which functional ADA is given to the patient by injection. But the problem with both of these approach that they are not completely curative, ठीक है। As a first step towards gene therapy, तो तीसरा जो इसका ट्रीटमेंट है वो है Gene therapy. तीन मोड ऑफ ट्रीटमेंट याद रखने हैं आपको एससीआईडी के, bone marrow transplant, enzyme replacement therapy and gene therapy. इसमें क्या किया, लिम्फोसाइट्स ली गई ब्लड ऑफ द पेशेंट के, are grown in a culture outside the body, in vitro रखा है हमने उनको, ऐसा नहीं सीधा बॉडी में ही Gene therapy कर दी, पहले सेल्स को निकालना पड़ेगा। देन देखो यहाँ पे आया ना सीडीएनए का नाम, और functional ADA cDNA, C complementary DNA डाला है ना हमने, आरएनए के थ्रू डाला है, तो वो अंदर जाके सीडीएनए बनाएगा। और फंक्शनल एडीए सीडीएनए, ये अलग से पूछेंगे तुमसे, using a retroviral vector is introduced into these lymphocytes, यानी आपने इनको बना लिया genetically modified lymphocytes and they are subsequently returned to the patient. In cells में को मॉडिफाई करके वापस इसको पेशेंट की बॉडी में डाल दिया। However, as these cells, what is the drawback? As these cells are not immortal, the patient required periodic infusion, bar bar, of such genetically engineered lymphocytes. However, if the gene isolated from marrow cells producing ADA is introduced into cells at early embryonic stage, it could be a permanent cure. अगर आप इस पूरे ट्रीटमेंट को अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज पर कर देते तो शायद ये एक परमानेंट क्योर होता। ठीक है, समझ में आ गई क्या Gene therapy? आगे बढ़े। थर्ड एप्लीकेशन, थर्ड एप्लीकेशन है डायग्नोस्टिक फील्ड में। डायग्नोस्टिक मेथड्स कौन से दिए बायोटेक ने हमें, देखो जब भी बायोटेक की हेल्प से हम डायग्नोसिस करते हैं उसको Molecular Diagnosis बोलते हैं, क्योंकि मॉलिक्यूल को डायग्नोस कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं हम उस पूरे के पूरे पैथोजन को करें, हमें उस पैथोजन के किसी एंटीजन, किसी एंटीबॉडी जो हमारी बॉडी ने बनाई होगी उससे लड़ने के लिए, उसके बारे में पता चल जाए तो हमें पता चल जाएगा बॉडी में इन्फेक्शन है। या हम उस पैथोजन के किसी जेनेटिक मटेरियल का पता लगा लें कि वो है बॉडी में तो इसका मतलब पैथोजन है। तो Molecular Diagnosis ये कहता है कि ज़रूरी नहीं है आप पैथोजन के नंबर बढ़ के उसके उस हाइट, उस ए, मतलब स्टेज पे वो पहुँचे और फिर उसको डायग्नोस करो। हम ऐसे मेथड्स बनाकर आपको देंगे, आप मॉली, उसके मॉलिक्यूल को भी डिटेक्ट कर लोगे इनिशियल स्टेज पर, तो आप उस बीमारी को के, अ, जो भी उससे रिस्क होते हैं आगे जाकर उसको रोक सकते हो। ठीक है, you know that for effective treatment of a disease, किसी भी डिजीज़ का जितनी जल्दी पता लगेगा उतना अच्छा इलाज होगा। अर्ली डायग्नोसिस एंड पैथोफिजियोलॉजी समझते हो? पैथोफिजियोलॉजी मतलब होता है पैथो यानी डिजीज, प्रॉब्लम, फिजियोलॉजी कि जब कोई पैथोजन हमारी बॉडी में जाता है तो वो कौन-कौन से ऑर्गन में जाके क्या-क्या कोहराम मचाता है, उसको कहते हैं पैथोफिजियोलॉजी। ठीक है, जैसे आपको पता है कि कोई फूड वाला बैक्टीरिया है वो हमारे इंटेस्टाइन में गया, इंटेस्टाइन के टिश्यू को ख़राब कर रहा है, टॉक्सिन बना रहा है, उससे कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है, तो वो उसकी पैथोफिजियोलॉजी, फिर उससे सिम्टम्स आते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि किसी भी डिजीज़ का अगर हमें इफेक्टिव ट्रीटमेंट ढूंढना है ना, तो एक तो वो डिजीज़ अर्ली डायग्नोस होनी चाहिए, प्लस हमें उस पैथोजन की पैथोफिजियोलॉजी भी पता होनी चाहिए। Using conventional methods of diagnosis, जो हमारे बरसों पुराने मेथड्स हैं ना, blood test and urine test. Serum का मतलब ब्लड ही है बच्चों। जब भी आप ब्लड टेस्ट के लिए ब्लड देते हो ना अपना, तो वो लेबोरेटरी में उस ब्लड से सीरम अलग कर लेते हैं। अब ये मत कहना मैम सीरम नहीं पता हमें क्या होता है, हम्म, भूल गए, सर्कुलेटरी सिस्टम में नहीं पढ़ाया था क्या? क्या होता है serum? Blood minus cells minus clotting factors. जब हमें हमारे क्लॉट बन जाता है तो उसमें से जो फ्लूइड निकलता है उसमें सेल्स तो फंसी चुकी हैं, उसमें क्लॉटिंग फैक्टर्स भी यूज हो चुके हैं, तो प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर को ही तो सीरम कहते हो। क्यों करा? ब्लड, ब्लड देने के बाद लेबोरेटरी में सबसे पहले उससे सीरम अलग क्यों करते हैं, कहीं वो ब्लड क्लॉट ना हो जाए। वैसे तो एंटीकोएगुलेंट ऐड कर लेते हैं, पर फिर भी क्या पता क्लॉट हो जाए, इसलिए जितना जल्दी हो सके उस ब्लड में से क्लॉटिंग फैक्टर्स हटा देते हैं, सेल्स हटा देते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन वगैरह मेथड्स होते हैं, तो जो बचता है वो सीरम। उस सीरम में फिर देखते हैं कि पैथोजन तो नहीं है, उसका कोई एंटीजन एंटीबॉडी तो नहीं है। ठीक है, तो ब्लड टेस्ट और सीरम टेस्ट लगभग एक ही बात है। क्लियर? यूरिन टेस्ट भी करते हैं पैथोजन्स का पता लगाने के लिए। तो these are the conventional methods जो बहुत समय से यूज होते हैं। इन मेथड्स का एक ड्रॉबैक क्या है? वैसे तो यही हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, अभी तो मेन तो यही टेस्ट है, पर फिर भी इनका एक ड्रॉबैक क्या है कि इनमें ना अर्ली डिटेक्शन नहीं हो पाता। जब सिम्टम बहुत ज़्यादा आ जाते हैं तब जाके इन टेस्ट में पॉजिटिव आते हैं ये टेस्ट कि हाँ पैथोजेंस का नंबर अब इतना बढ़ गया है। ओके, तो, तो बायोटेक ने हमको कुछ ऐसे मेथड्स दिए जो क्या करें, that serve the purpose of early diagnosis. उसमें कौन से तीन मेथड्स हैं बच्चों?
एक तो RDT, कहाँ कहाँ काम आती है RDT, यहाँ भी काम आएगी, देखना कैसे। एक PCR, PCR के बारे में पढ़ा था प्रीवियस चैप्टर में, क्या करता है PCR? एम्पलीफाई कर देता है। आपने कोई सैंपल लिया, कोविड में किया RT-PCR, आपने एक सैंपल लिया, उस सैंपल में जेनेटिक मटेरियल को अलग किया, एम्पलीफाई किया, आप देख लो कि वो आपका वायर, आपका जेनेटिक मटेरियल है या वायरस का है। वायरस का है तो कोविड इन्फेक्शन पॉजिटिव है, ठीक है। एंड एलिजा, एलिजा एड्स के डायग्नोसिस में जो यूज होता है वो भी बायोटेक की ही देन है। तीनों के बारे में दो तीन दो तीन लाइंस दी हुई हैं, देख लो फटाफट। सबसे पहले एक सेकेंड, हम्म, ये जो यहाँ पे तीन पैराग्राफ है ना, ये इन तीनों मेथड के बारे में है। फर्स्ट आपको यहाँ पर PCR के बारे में बताया है, सेकंड यहाँ पर RDT के बारे में बताया है, और थर्ड यहाँ पर एलिजा के बारे में बताया है। पहले तो एलिजा की बहुत डिटेल्स पढ़ते थे पर अब नहीं पूछते। तो PCR को कैसे यूज करोगे? Presence of a pathogen is normally suspected only when the pathogen produce symptoms. Covid में हम ये चाहते थे सिम्टम से पहले ही हमें पता चल जाए। By this time the concentration of pathogen is already very high in the body. However, very low concentration of bacteria और वायरस, जब सिम्टम भी नहीं आए हैं, can be detected by amplification of their nucleic acid, whether DNA और RNA. RNA है तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से डीएनए बना लो और डीएनए है तो सीधा कर लो। तो PCR ने ये पॉसिबल बनाया। Can you explain how PCR can detect? Yes, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो आपकी बुक में दिया है PCR is now routinely use, ना सिर्फ, अ, वायरल इन्फेक्शंस में कोविड के लिए बच्चों, बल्कि HIV के डायग्नोसिस में भी PCR use करते हैं। एड्स के डायग्नोसिस में एलिजा तो याद रखना ही रखना है आपको। एड्स का डायग्नोसिस PCR से भी करते हैं। जब आप एड्स पढ़ोगे तो उसमें पढ़ोगे कि एड्स एक ऐसी बीमारी है जिसमें HIV जब बॉडी में जाता है ना, तो पहले कुछ महीनों तक तो ये सिर्फ खुद को मल्टीप्लाई करता है, छः महीने, एक साल, कई बार दो दो तीन तीन साल तक ये मल्टीप्लाई करता रहता है, फिर एक साथ अटैक करता है, ब-, बचाना पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसलिए अगर कुछ ससेप्टेबल पर्सन्स हैं, हमें डाउट है, तो अर्ली स्टेज पर PCR टेस्ट के थ्रू आप HIV को डायग्नोस कर सकते हो, ठीक है। सो, हालाँकि तब भी एड्स का कोई हमारे पास क्योर नहीं है परमानेंट, बट अगर अर्ली स्टेज पे पता चल जाएगा तो आप थोड़ी बहुत दवाइयाँ स्टार्ट करके पेशेंट की लाइफ को बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो PCR is now routinely used to detect HIV in suspected AIDS patient. Not only AIDS, बल्कि कैंसर को भी डायग्नोस कर सकते हो आप अर्ली स्टेज में। कैंसर सेल्स का जेनेटिक मटेरियल नॉर्मल सेल से अलग होगा ना, म्यूटेशन हो चुका होगा, तो आपको जो भी डाउटफुल सेल्स हैं, चाहे उनका नंबर कम है, आप उसके डीएनए को निकाल कर एम्पलीफाई करो और देखो कि उसमें म्यूटेशन हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। म्यूटेशन हुआ है कि नहीं हुआ है वो कैसे देखोगे, वो अभी हम RDT में देखेंगे। It is a powerful technique to identify many genetic disorders also.
यस, जीन म्यूटेशन में भी वही कहानी है। अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में पता नहीं चलता, कम जीन्स में कम सेल्स होती हैं हमारे पास। तो अगर भाई सीधी सी बात है, पूरा एक ही प्रिंसिपल है कि अगर आप के पास जो भी आपको आइडेंटिफिकेशन करना है वो ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल है ना, तो आइडेंटिफिकेशन ईजी हो जाता है। तो PCR बस हमको उन चीज़ों का जेनेटिक मटेरियल एम्पलीफाई करके दे रहा है फॉर फर्दर प्रोसेसिंग। ठीक है, क्लियर? तीनों याद रखोगे, एचआईवी, कैंसर और जेनेटिक डिसऑर्डर, सबको PCR से डायग्नोस किया जा सकता है। आगे बढ़ें, RDT क्या करता है, कैसे मदद करता है हमारी, देखो इसको मैं तुम्हें एक डायग्राम से समझाती हूँ कि मान लो ये एक डीएनए सैंपल है, ठीक है, जिसमें हमने उसको मान लो पहले एम्पलीफाई भी कर लिया PCR से। अब हमें ये पता लगाना है, ये एक पार्ट है उसका कि इसमें म्यूटेशन हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है ना जिसमें हमें म्यूटेशन देखना है, हमें उसकी नॉर्मल सीक्वेंस भी पता होती है, पूरे ह्यूमन जीनोम की नॉर्मल सीक्वेंस तो हमें पता ही है। तो हमने उस नॉर्मल सीक्वेंस के लेबोरेटरी में कुछ प्रोब बना के रख लिए हैं बच्चों। प्रोब क्या होते हैं? प्रोब होते हैं radio active single stranded DNA, जैसे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में यूज किए थे, जो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है इस टेक्निक में कि जिस सेल से आपने सैंपल निकाला है ना, उस सैंपल को एम्पलीफाई करके प्रोब के साथ रखना है। अगर, अगर ये इसमें म्यूटेशन नहीं हुआ है, ये प्रोब हमने कैसा बनाया है, this probe is complementary to normal sequence, mutated sequence का नहीं है ये, नॉर्मल सीक्वेंस के लिए कॉम्प्लीमेंट्री है। म्यूटेशन में तो हमें क्या पता, दुनिया भर में इतने म्यूटेशन होते हैं, पर नॉर्मल सीक्वेंस तो पता है ना, तो हमने उनके, उनके लिए प्रोब बना के रख लिए। अब क्या करते हैं, इन डीएनए प्रोब के साथ उस जिसका पता लगाना है उसको रख दो। अगर ये प्रोब बाइंड हो गया इसके साथ, इसका मतलब ये एक नॉर्मल सीक्वेंस है ना, यस और नो। अगर ये प्रोब इसकी वही, बट ऑब्वियस पहले हमें इस डीएनए का डीनेचुरेशन तो करना पड़ेगा, तभी तो इसके दोनों स्ट्रैंड अलग होंगे। और अगर हमारा प्रोब उससे जाकर जुड़ गया है और वो उसकी हमें ऑटो रेडियोग्राफी पे झलक दिख गई है, तो इसका मतलब वो एक म्यूटेटेड जीन नहीं है, वो एक नॉर्मल जीन है, क्योंकि प्रोब बाइंड हुआ है। और अगर हमें उसकी झलक ऑटो रेडियोग्राफ पे नहीं दिख रही, इसका मतलब प्रोब बाइंड ही नहीं हुआ। क्यों बाइंड नहीं हो पाया? क्योंकि ये सीक्वेंस इसकी कॉम्प्लीमेंट्री नहीं रही, क्योंकि इसमें म्यूटेशन हो गया है। तो क्या ध्यान रखना है आपको, नीट में क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे ध्यान रखोगे कि अगर आपको, अगर आपको क्या लिखोगे, mutated gene not appear on photographic film, अगर वो जीन फोटोग्राफिक फिल्म पर अपीयर नहीं हो रहा है तो मतलब वो एक म्यूटेटेड जीन है।
क्यों है? क्योंकि the probe will not have complementary with the mutated gene. Probe तो नॉर्मल के लिए है, and if the gene appear on autographic plane, ये फोटोग्राफिक फिल्म, तो इसका मतलब वो जीन अभी भी एक नॉर्मल जीन है, उसमें म्यूटेशन नहीं हुआ है। तो अगेन आप अर्ली स्टेज पर म्यूटेशंस को इस टेक्निक से इजीली डिटेक्ट कर सकते हो। जेनेटिक डिसऑर्डर्स, म्यूटेशंस, किसी को भी। और सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए और आरएनए, ज़रूरी नहीं है आप डीएनए यूज़ करो, आरएनए को डिटेक्ट करना है तो आरएनए भी। सिंगल स्टैंडर्ड होना चाहिए, दोनों ही रेडियो एक्टिव होने चाहिए। ऐसे मॉलिक्यूल्स को कहते हैं प्रोब। ये आप अलग से हाईलाइट करना, व्हाट इज प्रोब, कई बार आ चुकी है डेफिनेशन अब तो। अ सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए और RNA tagged with a radioactive molecule is called probe. तो इस टेक्निक में हम प्रोब को अलाउ करते हैं, हाइब्रिडाइज करो तुम जाकर, किसके साथ, क्लोन ऑफ सेल्स में जो भी जेनेटिक मटेरियल है, और फिर उसको डिटेक्ट करते हैं ऑटो रेडियोग्राफी से। क्या ध्यान रखना है आपको, अगर अपीयर हो रहा है तो वो एक नॉर्मल जीन है, और अगर अपीयर नहीं हो रहा है तो वो एक क्या है, म्यूटेटेड जीन है। मिक्स तो नहीं करोगे आप कॉन्सेप्ट्स को, ठीक है, क्लियर। देन आया हुआ है क्वेश्चन इस पर, स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन आया हुआ है। And what is ELISA? ELISA बिल्कुल अलग है इन दोनों से। इसमें एलिजा में जेनेटिक मटेरियल का कोई काम नहीं है, डीएनए आरएनए कुछ डिटेक्ट नहीं करते हैं। एलिजा में एंटीजन एंटीबॉडी को डिटेक्ट करते हैं। अगर किसी की बॉडी में एचआईवी का इन्फेक्शन हुआ है तो एचआईवी के एंटीजन्स होंगे, और उसको मारने के लिए बॉडी ने एंटीबॉडी बनाई है तो एंटीबॉडीज भी होंगी उसके सीरम में, है ना। तो ईदर एंटीजन और एंटीबॉडी, कुछ भी एक चीज़ को डिटेक्ट कर लेते हैं। जैसे एलिजा को मैं अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो इसका फुल फॉर्म है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे लिखा नहीं यहाँ पे, लिख लो। इसका फुल फॉर्म है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सॉर्बेंट, सॉर्बेंट आया एब्जॉर्प्शन के रेफरेंस में, ऐसे ऐसे यानी जांच, टेस्ट। इस टेक्निक में क्या करते हैं बच्चों, इम्यूनो यानी एंटीजन एंटीबॉडी। अगर हमें पेशेंट के ब्लड में एंटीजन डिटेक्ट करना है तो हम एक ऐसा, अ, टेक, एक ऐसा यूं कह लो टेक्निक प्रिपेयर करते हैं, मतलब उसमें होता है प्लेट वगैरह होती हैं, उन पे एंटीबॉडीज डाल देते हैं और कुछ एंजाइम डाल देते हैं। अब पेशेंट का जब ब्लड सैंपल उसमें डालोगे, अगर पेशेंट में उसका एंटीजन है तो एंटीजन एंटीबॉडी के साथ बाइंड होगा ना। उस एंजाइम की प्रेजेंस में ये जो कॉन्जुगेट है एंटीजन एंटीबॉडी, ये कुछ कलर प्रोड्यूस करता है। तो कलर के बेसिस पर कितना कलर है, उसकी क्या डेंसिटी है, कितना डार्क है, लाइट है, ये पता लगा लिया जाता है कि वो पर्सन पॉजिटिव है क्या, कितना परसेंट इन्फेक्शन हुआ है, ठीक है। तो एंजाइम लिंक्ड, एंजाइम की प्रेजेंस में एंटीजन एंटीबॉडी को सॉर्बेंट यानी एक दूसरे पर चिपकाना इज कॉल्ड एलिजा, ठीक है।
जिसमें कि ये ये पूछा गया है क्वेश्चन, इसका प्रिंसिपल क्या है, antigen antibody interaction. Vice versa भी कर सकते हो आप, अगर आपको एंटीबॉडी डिटेक्ट करनी है तो आपको उस प्लेट पर एंटीजन्स रखने हैं, इनको लेबोरेटरी में बनाया जाता है एंटीजन्स एंटीबॉडी को। अगर पेशेंट के ब्लड में एंटीबॉडी है तो एंटीजन से बाइंड होगी एंजाइम की प्रेजेंस में और वो कलर चेंज होगा, ठीक है। Direct ELISA, indirect ELISA, sandwich ELISA, बहुत सारे टाइप्स होते हैं, मत पढ़ना, अननेसेसरी नहीं पूछते, ठीक है। So infection by pathogens can be detected by presence of antigens, या तो आप एंटीजन्स को डिटेक्ट कर लो। अब ये तो सबको पता है ना एंटीजन्स क्या होते हैं बच्चों, सेल के आईडी कार्ड, सेल की सरफेस पर कुछ शुगर पॉलीमर या कोई प्रोटीन या कोई ग्लाइकोप्रोटीन, पर एंटीबॉडी हमेशा प्रोटीन होती है। और बाय डिटेक्टिंग द एंटीबॉडी, ज़रूरी नहीं है एंटीजन डिटेक्ट करो, आप एंटीबॉडी भी डिटेक्ट कर सकते हो, synthesised against the pathogen, but obvious उसे पैथोजन ने नहीं बनाया, हमने बनाया है, पर अगर उसका इन्फेक्शन हुआ है तो हमारे ब्लड में एंटीबॉडी भी होगी। डन। तो this is all about the medical applications, ठीक है। रहा इसमें ट्रांसजेनिक एनिमल्स और बायोपायरेसी, वो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में पढ़ाऊंगी। एक छोटी सी चीज़ और देख लेना बच्चों, मैंने देखा है ये नीट में कभी कभार पूछ लेते हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ मैब, ये क्या होती हैं? Biotechnology ने हमें कुछ ऐसी एंटीबॉडीज़ डेवलप करके दी हैं जिनको हम किसी स्पेसिफिक डिजीज़ के ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं। भाई डिजीज़ में एंटीजन को मारने के लिए एंटीबॉडी ही तो चाहिए। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ टेक्निक में क्या होता है कि अगर मान लो हमें कोई पर्टिकुलर बैक्टीरिया है, उसको मारने के लिए लेबोरेटरी में बनी बनाई एंटीबॉडीज़ तैयार करनी है, जैसे ही इन्फेक्शन हो तुरंत एंटीबॉडीज़ दे दो और वो बैक्टीरिया मर जाए। हम्म, तो क्या करते हैं, उस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन माउस में कराते हैं। माउस में जैसे ही वो बैक्टीरिया जाएगा लिविंग, तो माउस की बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाएगी, तो यानी क्या होगा, बी लिम्फोसाइट टी लिम्फोसाइट्स बनेंगी। आप जब मैं आपको इम्यूनिटी पढ़ाऊंगी तब आप उसमें सीखोगे, मैंने वो चैप्टर अभी स्किप कर दिया ना, बायोटेक के बाद पढ़ेंगे तो उसमें आप सीखोगे कि जो बी लिम्फोसाइट्स वगैरह हैं उनकी कुछ मेमोरी सेल्स भी बनती हैं, तो उन सेल्स को हम माउस की बॉडी से कलेक्ट कर लेंगे। ये जो बी लिम्फोसाइट्स हैं ना जो एंटीबॉडी बनाती हैं, now they know कि वो एंटीजन कैसा है और वो कैसी एंटीबॉडी बनानी है, तो वो माउस की बॉडी में से उन बी लिम्फोसाइट्स को निकालते हैं। वो जो बी लिम्फोसाइट्स हैं, अब अब इनसे हम एंटीबॉडी बना तो सकते हैं, बट इनका एक लिमिटेड नंबर है हमारे पास, हम चाहते हैं बहुत सारे नंबर में हो, हम इन्हें डिवाइड करवाना चाहते हैं, बट बी लिम्फोसाइट तो डिवाइड करती नहीं है, वो तो बोन मैरो में करती है, तो मेच्योर वाली है ना। तो बी लिम्फोसाइट का फ्यूजन करवाते हैं बच्चों माइलोमा सेल्स के साथ। माइलोमा एक तरह का कैंसर होता है, ये कैंसरस सेल्स हैं, डिवाइडिंग सेल्स हैं, ठीक है, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बहुत शॉर्ट में समझा रही हूँ।
इन दोनों का फ्यूज़न कराने पर जो सेल्स बनती है उनको हाइब्रिडोमा कहते हैं। सोमैटिक हाइब्रिड अलग है, ये अलग है, हाइब्रिडोमा सेल्स। और ये हाइब्रिडोमा सेल्स में अब दो क्वालिटीज़ हैं। पहला, ये एंटीबॉडीज़ बनाएंगी उस स्पेसिफिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट, और दूसरा ये लगातार डिवाइड भी करती रहेंगी। तो आप जितनी चाहो एंटीबॉडीज़ लेबोरेटरी में डेवलप कर सकते हो और उस बैक्टीरिया को मारने के लिए यूज़ कर सकते हो। इस तरह के एंटीबॉडीज़ को मैब कहते हैं, ठीक है। इस तरह की एंटीबॉडीज़ आजकल कैंसर को ट्रीट करने के लिए भी बनाई जा रही हैं, कैंसर सेल्स के एंटीजन के अगेंस्ट। कोविड में भी यूज़ की गई ऐसी एंटीबॉडीज़ कोविड के वायरस को मारने के लिए। तो again it is a very good option to kill the deadly pathogens, ठीक है, क्लियर। एंड एक छोटी सी चीज़ और ध्यान रखना कि कि एनिमल क्लोनिंग भी करवा चुका है, है ना। अब क्लोनिंग पे इतने क्वेश्चन नहीं आते, पहले बहुत पूछते थे कि Biotechnology ने प्लांट्स का तो क्लोन बनाते ही हैं हम टिश्यू कल्चर से, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन से, पर एनिमल तो एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है ना, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो करता नहीं है, तो एनिमल की क्लोनिंग कैसे की? तो बायोटेक ने एनिमल्स की भी क्लोनिंग की, उसका एक पूरा मेथड होता है, बट हम वो नहीं पढ़ रहे, वो नहीं पूछते आपसे, बिल्कुल नहीं पूछेंगे। पर बस ये याद रखना कि जो सबसे पहला मैमेलियन क्लोन बनाया गया वो डॉली शीप था बच्चों, ठीक है। शीप का क्लोन बनाया गया, उसका नाम रखा गया डॉली। कुछ चार या छः साल की एज तक ये जिंदा रह पाई थी, उसके बाद इसको कोई इन्फेक्शन हो गया था इसलिए मर गई थी, ठीक है। तो Dolly sheep was the first animal clone, first successful mammalian clone, ठीक है। हालांकि अभी बहुत सारी जगहों पर क्लोनिंग एक्सपेरिमेंट्स पे बैन भी लगा हुआ है कि ऐसे आपने ह्यूमन के क्लोन्स बनाने शुरू कर दिए तो फिर तो अनर्थ हो जाएगा, तो कोई किसी का भी क्लोन बना लेगा, किसी देश के प्राइम मिनिस्टर का, किसी का भी, है ना। तो इसलिए इसके साथ बहुत सारे लिमिटेशंस हैं, हमें उसमें नहीं जाना, ठीक। तो भाई आज हमने बायोटेक की एप्लीकेशंस में इसकी एग्रीकल्चरल एप्लीकेशन और मेडिकल एप्लीकेशन सीख ली हैं। नेक्स्ट सेशन में ये चैप्टर कंप्लीट कर दूंगी, ट्रांसजेनिक एनिमल्स और बायोपायरेसी बचा है उसके साथ। ओके, प्लीज़ जो पढ़ा रही हूँ ऐसे मत समझना कि ईजी है ये तो मैम बहुत आसान है। जब नीट में क्वेश्चन आते हैं, चार ऑप्शन आते हैं, तो आसान चीज़ों में ही गलती होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। तो हमेशा नियम बनाओ, जब भी कोई टॉपिक किसी भी टीचर से आप पढ़ते हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, उसे एक बार उसी दिन खुद से ज़रूर पढ़ा करो, उसी दिन या अगले दिन जस्ट एक बार खुद से ज़रूर पढ़ा करो। हमारे ब्रेन का नेचर है, जब हम किसी चीज़ को सुनते हैं, समझते हैं पहली बार, और अगर उसको इंस्टेंटली दोबारा रिवाइज़ कर लें, पढ़ लें खुद से समझ समझ के, तो वो उन चीज़ों को ज़्यादा टाइम तक मेमोराइज़ करता है। और अगर यूं ही छोड़ दें तो उन चीज़ों को उतनी ही जल्दी भूल जाता है। उसको लगता है शायद ये इसके काम की नहीं है, इसलिए इसको दोबारा कोई मतलब ही नहीं है इससे, है ना। तुम्हारा ब्रेन तुमसे भी ज़्यादा स्मार्ट है, तुम क्या हो, तुम तुम्हारे ब्रेन के अकॉर्डिंग ही तो चलते हो। तो अपने ब्रेन को अपने अकॉर्डिंग चलाना सीखो, जिससे तुम तुम्हारा जो एग्ज़ाम है नीट उसको क्रैक कर सको, ठीक है। गुड बाय।